ठीक, तो हम लोग आज तीसरे दिन की शुरुआत कर रहे हैं। तो कल की तरह आज भी हम लोग पहले दो दिन में जो मुख्य बात हुई थी उसका एक तरह से Recap करेंगे, एक समरी रखेंगे और जिन भी साथी लोगों का कुछ प्रश्न है जो कल तक की चर्चा पे शेष रह गया है उन प्रश्नों पे बात भी करेंगे। उसके बाद हम लोग समय बचेगा तो आगे की चर्चा को शुरू करेंगे। आगे की चर्चा आज परिवार व्यवस्था पे होनी है। परिवार व्यवस्था में मुख्यतः विश्वास के भाव और सम्मान के भाव पर आज की चर्चा मुख्यतः रहेगी और कल की तरह ग्रुप डिस्कशन भी तीन सेक्शंस में, तीन डिवाइड, तीन ग्रुप में डिवाइड करके होगा। तो आज के दिन भर की दिनचर्या लगभग ऐसी रहेगी। तो हम लोगों ने कल जितनी बात की है कल तक, उस पर अगर कोई इमीडिएट का प्रश्न है तो ले लेते हैं, अन्यथा प्रश्नों के साथ साथ हम लोग Recap भी करते रहेंगे। तो मैं देख लेता हूं अगर किन्हीं का कोई प्रश्न है तो अभी हम लोग प्रश्नों के ऊपर ज्यादा ध्यान लगाएं, ज्यादा समय लगाएंगे रादर देन ऑब्जर्वेशन के। ऑब्जर्वेशन तो आप लोगों ने पिछले आधे घंटे में शेयर किया ही है कि आप लोगों के क्या ऑब्जर्वेशन रहे हैं। तो अभी कल तक अगर कोई बहुत विशेष प्रश्न है तो आप हैंड रेज कर सकते हैं, हम लोग एक एक करके उन पे बात करेंगे। दिनेश कश्यप जी का हैंड ऑलरेडी रेज है, तो अगर वो प्रश्न पूछने के लिए हैंड रेज किए हैं तो आप माइक ऑन कर सकते हैं और अपना प्रश्न पूछ सकते हैं। जी डॉक्टर दिनेश कश्यप जी,
नवीन चंद्र जी आपके पास भी माइक है, आप भी अपने प्रश्न को रख सकते हैं। नवीन चंद्र वर्मा जी।
जी सर नमस्कार।
जी नमस्ते सर, कोई इमीडिएट प्रश्न है जो चर्चा कर लीजिए तो पूछ सकते हैं सर।
अ, सर सर प्रश्न सर मेरा इतना है सर कि जैसे हमने दो दिन से जो फीडबैक दिया था सर।
चार हैंड रेज दिखा रहे हैं तो
हेलो।
जी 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 भैया ले लेते हैं, नवीन नवीन जी का ले लेते हैं।
सर हमने हाँ जी सर। अ, सर मेरा प्रश्न तो नहीं सर, मेरा एक ये था कि हमने जो दो दिन से फीडबैक दिया था सर, जो फीडबैक फॉर्म भरा है सर शाम में,
हाँ। जी नीचे कुछ लोगों के हैंड रेज है, धर्मेंद्र जी के, सुरेंद्र जी के, विनीता कुलश्रेष्ठ जी का, तो इनको हम लोग क्वेश्चन पूछने के लिए माइक दे सकते हैं।
तो हमें हेलो।
जी नवीन भैया आप संक्षेप में अपनी बात को रखते हैं।
अच्छा अ, सर मैं जान सर मैं कहना चाह रहा था कि जो दो दिन से हमने जो Recap में जो क्वेश्चन का जो जो आंसर दिए सर, सर हम उस पर समझ नहीं पा रहे हैं कि हमें आंसर कितने सही आए हैं कितने गलत आए, तो हमें पता नहीं हम कहाँ समझ पा रहे हैं, समझ बन पा रही नहीं बन पा रहे हम लोग इस विषय पे सर।
ठीक है, बाकी लोगों को माइक दे दे, इनके हैंड रेज है, धर्मेंद्र जी, सुरेंद्र जी, विनीता कुलश्रेष्ठ जी।
अ, सर नमस्कार। अ, मैं सर अ, मतलब
दीदी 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 पहले नवीन जी का सुन लेते हैं फिर आपके पास आते हैं।
हेलो।
जी नवीन भैया बताइए।
सर सर मेरा इतना कहना है सर कि जो दो दिन सर फीडबैक जो दिया था सर हमने फॉर्म भरा है सर।
आरपी सिंह जी, मेरी आवाज़ आ रही है आपको?
जी भानु भैया आपकी आवाज़ आ रही है, आपको हमारी आवाज़ आ रही है क्या?
आपकी आवाज़ तो आ रही है लेकिन पार्टिसिपेंट्स में किसी की आवाज़ मेरे को नहीं आ रही।
नवीन भैया, नवीन भैया
हाँ।
हेलो।
हेलो, हाँ सर बोल रहा हूँ सर नवीन।
हाँ नवीन भैया, नवीन भैया आप अपनी बात रखिए, देखते हैं अभी भानु भैया तक जा रही है कि नहीं।
सर मेरी बात इतनी सर बहुत शॉर्ट में सर इतना सा था सर मेरा कि जो सर हम सर कर रहे हैं डेली Recap सर, Recap जो फॉर्म भर रहे हैं सर हम जिस, तो उसमें पता लग पा रहा है कि हम कितना समझ पा रहे हैं सब चीजों को।
जी। नहीं, नवीन जी का तो मुझे माइक भी इनेबल नहीं दिख रहा।
भैया नवीन जी का माइक इनेबल है और ये बोल भी रहे हैं।
अच्छा, अभी भी मेरे स्क्रीन पे तो विजिबल नहीं हो रहा वो।
एक मिनट, मैं मैं देखता हूँ, मैं देखता हूँ।
हाँ।
हेलो। हेलो।
भैया अभी अभी आपको आवाज गई विनीता दीदी की? भानु भैया?
नहीं, आपकी आवाज़ तो आ रही है बट किसी पार्टिसिपेंट की आवाज़ नहीं आ रही। मैं दोबारा से लॉग इन करता हूँ, वन मिनट। हाँ।
हाँ दोबारा दोबारा लॉगिन करिए, तब तक मैं बात करता हूँ। जी नवीन भैया, आप असाइनमेंट्स के बारे में पूछ रहे हैं।
हाँ जी सर, मैं उसी का विषय में बात कर रहा था कि सर जैसे हमने दो दिन समझ भरे अपनी, तो समझ को सर हम उस चीज को उकेर पा रहे नहीं, उकेर पा रहे सर कैनवास पे कि हम कुछ आ रहे ही नहीं आ रहे उस लेवल पे।
भैया जो असाइनमेंट्स है ना, वो तो वो तो आपके खुद के रिफ्लेक्शन के लिए है कि खुद में कितना क्या हो पा रहा है ना, खुद में जांच परख के लिए है।
जी। जी सर। जी।
तो असाइनमेंट्स वैसे ही बनाए गए हैं जो आपके खुद के अंदर जांच परख को शुरू करें,
जी।
है ना। तो असाइनमेंट तो उसी के लिए। बाकी जो विषय वस्तु है ना, इससे संबंधित जितने भी अध्ययन विषय वस्तु है ना, सामग्री है, वो आपको उपलब्ध करा दी जाएगी, है ना।
जी। अच्छा जी सर, जी सर।
जितने भी स्लाइड्स हैं, पीपीटीज हैं, वो सारा आपको उपलब्ध करा दिया जाएगा।
जी sir, ji sir.
Ji जी धन्यवाद, धन्यवाद।
Thank you sir.
सुनीता दीदी आप कुछ कहना चाह रही थी, दीदी बताइए।
अ, जी सर, अ, मैं ये कहना चाह रही थी सर कि कल जो सेशन हुआ उसके ऊपर मेरा विचार मंथन चला और मुझे कुछ भावनाएं उसमें से उभर कर सतह पर आई जो कि मैं आप लोगों से शेयर करना चाहती हूँ।
जी
पहली बात तो ये कि जब हम परिवार के बारे में बात करते हैं तो परिवार, कोई भी परिवार होता है उसकी नींव विश्वास होती है, जैसा कि आज का हमारा सेशन है।
जी बताइए।
बट मेरा सर ऐसा अनुभव है कि जो विश्वास होता है वो भी कहीं ना कहीं अपेक्षाओं से रिलेटेड होता है। अगर आपकी अपेक्षाएं आ रही हैं और अपेक्षाएं पूर्ण हो रही है तो विश्वास मजबूत होता जाता है। अगर ऐसा नहीं होता है तो उस स्थिति में विश्वास उतना दृढ़ नहीं हो पाता है। यदि अपेक्षाएं खत्म कर दी जाती हैं तो उस स्थिति में जो भी व्यक्ति होता है वो अ, अपने द्वारा ही उसको करना चाहता है, अर्थात वो आत्मनिर्भर होने की कोशिश करता है और जब वो आत्मनिर्भर होने लग जाता है तो अ, वो अ, मतलब अ, अम, शारीरिक रूप से, मानसिक रूप से और भावनात्मक रूप से, तीनों तरह से वो अपने आप को अ, मजबूत करता चला जाता है और ऐसी स्थिति में शायद उसको अ, भावनात्मक सपोर्ट की आवश्यकताएँ कम हो जाती है और जब भावनात्मक आवश्यकताओं की अ अ, कमी होती है, तो उस स्थिति में शायद जो जुड़ाव होना चाहिए, वो जुड़ाव उस स्तर तक नहीं पहुँच पाता है, जहाँ तक पहुँचना चाहिए। ऐसा सर मेरा मानना है, मैं गलत हो सकती हूँ, लेकिन मेरे अभी व्यक्तिगत अनुभव जो मुझे ला ज़िंदगी में अभी तक मिले, उसके आधार पर मुझे ऐसा लगता है। क्या मैं सही हूँ सर?
दीदी थोड़ा संक्षेप में अपनी बात कहें, काफी आपने एलिबरेट कर दिया। मतलब आप, मैं जो समझ पा रहा हूँ आप ये कहना चाह रही हैं।
जी।
जी आप जरा फिर से एक बार अपनी बात को रख दीजिए संक्षेप में, काफी विस्तार कर दिया आपने, एक बार संक्षेप में कर दीजिए।
अ, संक्षेप में सर मेरा यही मा कहना है कि अपेक्षाओं का अ, जो संबंध होता है, वो निश्चित रूप से
हाँ मैं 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 समझ गया, समझ गया, ध्यान आ गया मुझे। आप अपेक्षाओं पे बात करना चाह रही हैं, है ना, कि दूसरों से अपेक्षा करना ठीक है कि नहीं ठीक है।
जी, जी। अ, सर दूसरों से अपेक्षा करना हम लोग अपने आप पे नियंत्रित कर सकते हैं, लेकिन दूसरों की अपेक्षाओं को अगर हम नियंत्रित करते हैं, तो उस स्थिति में संबंधों पे उसका प्रभाव आता है।
ठीक ठीक
ऐसा मेरा सोचना है।
आरपी सिंह जी पी सिंह जी नमस्ते।
जी जी भैया बिल्कुल आप, हाँ हाँ नमस्ते भैया, आप तक आवाज गई दीदी?
हाँ मैं ज्वाइन कर जी आवाज भी आ गई और मैं दी, का प्रश्न भी सुन पाया है ना।
जी दीदी की आवाज गई आप? ठीक।
तो दीदी का प्रश्न, नमस्ते दीदी।
जी सर। नमस्ते सर।
नमस्ते <laughs> नमस्ते, ठीक है आप?
जी हाँ सर, बिल्कुल।
कैसी पड़ रही है आप लोग की तरफ?
अ, सर बढ़िया चल रहा है सर एक्चुअली में मैं पूरी तरह से इसमें जुड़ नहीं पा रही हूँ, कारण ये है कि अ, मैं कॉलेज में प्रोफ़ेसर हूँ और युवा उत्सव भी हमारे यहाँ प्रारंभ हो रहा है, तो उसकी ज़िम्मेदारियाँ मुझे निभाना पड़ रही है। तो मैं प्रारंभ के अ, सेशन तो बहुत अच्छे से ले पा रही हूँ, लेकिन अ, अ, अंतिम सेशन जो होता है उसमें थोड़ा डिस्टर्ब हो जाती हूँ, लेकिन फिर भी मेरा प्रयास पूरी तरह से जुड़ने का है। अ, पिछली मैं ये मेरी दूसरी वर्कशॉप है, पिछली वर्कशॉप में मैंने शायद जो विषय है उसकी अ, स मतलब अ, उसके इंट्रोडक्शन को समझा। अ, अब मैं थोड़ा-सा गंभीरता के अंदर उतरने की कोशिश कर रही हूँ, तो मेरे मन में अलग-अलग तरह के प्रश्न आ रहे हैं, उसी में से सर एक प्रश्न उभर कर आया है।
हाँ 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 वही तो <clears throat> अच्छा प्रश्न है आपका और अ, मुझे लगता है कि उस पर थोड़ी लंबी चर्चा की भी आवश्यकता पड़ेगी। और आ, जैसे आप खुद भी देख पा रही होंगी कि ये प्रश्न जो है संबंध को लेकर के है, संबंधों में जो अपेक्षाएँ एक दूसरे हैं उसको लेकर के है।
जी। जी, बिल्कुल सर। जी, जी, जी। जी, जी।
आज हम लोग संबंध पे डिटेल में बात भी करेंगे तो चूँकि आप पहले एक बार कार्यशाला में भाग ले चुकी हैं तो आपके लिए थोड़ा बहुत बहुत साथी जो इस कार्यशाला में नए जुड़े हैं संबंध की चर्चा को बहुत सुन नहीं पाए हैं तो अगर बहुत डिटेल में उत्तर दूँगा तो बहुत सारे लोग डिस्कनेक्ट हो जाएँगे क्योंकि जो आ, उसकी जो फाउंडेशनल चर्चा है अभी हुई नहीं है।
जी। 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 ओ जी, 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 सर।
सिंपल अगर ठीक से देखूँ दीदी तो आपने जो बात को कहा कि अपेक्षा को देखें तो अपेक्षाएँ दो तरफ़ से हो सकती हैं। एक पर्सन वन है और एक पर्सन टू है है ना?
जी। जी।
सपोज़ मैं पर्सन आप ये कह रही हैं कि जो मैं पर्सन वन हूँ मुझे अपनी अपेक्षाओं को तो सही है कि गलत है देख के ठीक करना बहुत आसान है है ना?
बिल्कुल सही।
लेकिन आप ये आप ये कह रही हैं कि जो पर्सन टू का एक्सपेक्टेशन मेरे से है है ना?
जी।
वो तो वही आदमी ठीक करेगा। मुझे दिख रहा है कि उसका एक्सपेक्टेशन गलत है अब मैं क्या करूँ?
जी।
ऐसा प्रश्न मैं आपका समझ पाया।
जी।
क्या मैं ठीक समझ पाया?
अ, सर इसमें मैं थोड़ा-सा और करेक्शन करूँ सर?
जी।
अ, एक्चुअली में मेरा ये कहना था कि अ, अगर अ, सामने वाला ये ना सोचे कि वो गलत है या सही है, बजाय उसकी उसकी कोई भी अपेक्षा हो। अगर सही अपेक्षा भी है लेकिन मेरी जो सीमाएँ हैं, उससे ज़्यादा उसकी अपेक्षाएँ हो रही है। उस स्थिति में मैं उसको अ, मतलब अ, एक सीमा तक तो हल कर पा रही हूँ, उसके बाद मैं उसको हल नहीं कर पा रही हूँ। तो इससे मेरे हिसाब से एक ये मैसेज उसके पास में जा रहा है कि ये काम मेरे लिए नहीं हो पा रहा है, तो उस स्थिति में इसको मैं खुद करना करना की कोशिश करूँ। अगर मैं ऐसा करता हूँ, तो उस स्थिति में मैं अपने आप पे आत्मनिर्भर हो जाऊँगा और यदि मैं दो ये दूसरे नंबर के भाव बता रही हूँ सर मैं, अगर अ, वो ये सोचता है कि मैं खुद आत्मनिर्भर हो जाऊँगा तो मुझे नंबर 1 की कहाँ ज़रूरत है। और ऐसी स्थिति में जो नंबर 1 और नंबर 2 के बीच में भावनात्मक संबंध बन रहे हैं, उस पर कहीं न कहीं प्रभाव पड़ता है। ऐसा मेरा सोचना है सर।
बिल्कुल बिल्कुल। तो अगर एक दूसरे को सिर्फ़ काम निकालने के व्यक्ति के रूप में देख रहे हैं तब तो जो आप बात कर रही हो बिल्कुल फिट बैठता है है ना? कि अभी तक उसको मेरे से काम की अपेक्षा थी अब वो खुद कर ले रहा है तो उसको लगता है अब हम हमारा इनसे क्या लेना देना है ना?
जी। जी।
तो ये बात तो ठीक है। तो अगर आपके मैं पहले प्रश्न का उत्तर देके फिर दूसरे प्रश्न पे आऊँ है ना? तो पहला प्रश्न जो था कि अगर मुझे दिख गया कि दूसरे व्यक्ति की अपेक्षा है ना सही है या गलत है लेकिन मैं उसमें से कुछ ही पूरा कर सकती हूँ आगे का पूरा नहीं कर सकती।
जी सर। जी।
तो मेरे पास दो दो स्टेप है। पहला स्टेप तो है कि मैं बता दूँ कि भाई आपसे आपको हमसे जो दस अपेक्षा है इसमें से चार तो मैं पूरा कर पा रही हूँ छह करने की योग्यता अभी मेरे में है नहीं। तो मैं चार तो पूरा कर दूँगी के लिए प्रयास करूँगी योग्यता हो जाएगी तो धीरे धीरे मैं कर लूँगी।
जी।
तो दूसरे आदमी के साथ कम से कम उसको आपके चाहना पे शंका नहीं होता कि आप करना नहीं चाहते।
जी।
तो ये तो क्लियर हो जाता है कि आप करना चाह रहे हैं है ना?
जी, जी।
कुछ समस्याएँ हैं जिस कारण कुछ पा रही हैं कुछ नहीं कर पा रही हैं।
जी।
तो विश्वास का भाव बना रहता है कि आपके ऊपर उसका विश्वास बना रहता है है ना?
जी। जी। जी।
अब जो दूसरी बात है कि अगर जो आप नहीं कर पा रही हैं छह, तो दूसरे आदमी को कुछ अर्जेंसी है तो उस छह को खुद करने का प्रयास करता है।
जी।
लेकिन अगर हम उससे ये भी कह दें कि भाई आपको तो आता है ये छह काम करना, अगर मेरी भी योग्यता बढ़ने में सहयोग कर दें तो देर सवेर हम आप काम आ सकते हैं।
हुँ। सही है सर। अ, सर एक और इसमें छोटा-सा प्रश्न हालाँकि मैं समय ले रही हूँ, लेकिन मैं ये जानना चाहती हूँ सर कि अगर प्र इस
तो थोड़ा इसको थोड़ा मैं और इसको थोड़ा क्लेरिफाई कर दूँ। तो मुख्य क्या है कि हम किसी का काम कर पाए कि नहीं कर पाए, है ना, कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, ये सेकेंडरी है।
जी। जी। जी।
प्राइमरी ये है कि हमारे और दूसरे के बीच में विश्वास बना रहे कि दूसरा व्यक्ति हमारा सहयोग करना ही चाहता है। परिस्थिति और योग्यता साथ देती है तो कर पाता है, नहीं देती है तो नहीं कर पाता।
जी।
ये जो बना रहता है ना, तो भले हम किसी का काम कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, ये उतना परेशान नहीं करता।
जी।
लेकिन इस पर शंका खड़ा हो जाए कि सामने वाला करना ही नहीं चाहता, तो फिर संबंधों पे जो है भूचाल आने लगता है। तो ये बात अगर अपन मेंटेन कर पाए तो आसानी है।
अच्छा, अच्छा।
और ये बात तो ठीक ही है, लोगों की तो हजारों अपेक्षाएँ हैं, सारी कहाँ पूरी कर पाए, है ना।
जी हाँ। जी, बिल्कुल सर। जी sir, thank you sir. अ, मुझे इस बात में एक और बात ये समझ में आई कि कन्वर्सेशन होना ज़्यादा ज़रूरी है। प्रॉपर कम्युनिकेशन जैसे आपने बताया कि अगर अपेक्षाएँ हैं और अगर मैं उनसे कह रही हूँ कि मैं कुछ हद तक पूरी कर पाऊँगी और अ, इतना मैं नहीं कर पाऊँगी, तो शायद बात ज़्यादा क्लियर होगी। ऐसा आपकी तरफ से मुझे अ, संकेत मिले हैं। ज बिल्कुल सही है सर, मैं समझ पा रही हूँ उसको। Thank you very much sir.
जी, और दूसरा हमारी इस योग्यता को बढ़ाने में सहयोग कर दे तो आगे हम वो भी पूरा कर सकते हैं, कभी इमरजेंसी आ गई तो।
बिल्कुल सर, बिल्कुल सर।
भैया
बहुत-बहुत धन्यवाद सर।
जी जी भैया, आरपी सिंह भैया अगला प्रश्न ले सकते हैं किन्हीं का जो है तो।
तो तृप्ति शर्मा दीदी ने भी हैंड रेज किया है। सुरेंद्र भैया ने भी हैंड रेज किया। दीदी आपके पास भी भैया आपके पास भी माइक है।
जी बताएँ भैया।
सुरेंद्र भैया।
नमस्ते भानु भैया।
सुरेंद्र भैया ना, नमस्ते नमस्ते तृप्ति दीदी, नमस्ते, बताएँ। <laughs> सुरेंद्र भैया और तृप्ति दीदी में जिनके पास भी माइक अवेलेबल हो वो अपनी बात कह सकते हैं।
दीदी दीदी आप अनम्यूट करने खुद को।
अ, जी अ, भानु भैया नमस्ते।
नमस्ते भैया।
नमस्ते नमस्ते सुरेंद्र जी, नमस्ते, बताइए।
जी जी अ, बहुत अच्छा लग रहा है आपके साथ बार बार रूबरू होने का मौका मिल रहा है। तो
लोगों को भी बहुत अच्छा लग रहा है, सुबह आधे घंटे पहले हम लोग इंतजार करते रहते हैं आप लोगों के आने का।
जी जी जी।
जी बताइए बताइए।
हमारा तो एक छो, एक छोटा सा प्रश्न था कल कल की चर्चा को लेकर।
जी।
इच्छा और आशा में डिफरेंस थोड़ा सा बेसिक क्लियर नहीं हो पा रहा था, तो एक बार।
आपका बहुत ही बढ़िया प्रश्न है, तो मैं उसको एक बार क्लियर करके फिर आगे बढ़ता हूँ, है ना। तो जैसे मैंने तीन शब्द वहां लिखे थे, तीन शब्द वहां लिखे थे, अगर आपको ध्यान में हो स्क्रीन पे, तो कल
जी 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 सर।
इनफैक्ट मैं उसे उस स्लाइड को खोल ही देता हूँ तो आ, बात भी हो जाएगी उस पर।
जी।
ये वाली बात आप कह रहे हैं ना, इसमें प्रयोग किया था मैंने इच्छा, विचार और आशा।
जी जी भैया। जी भैया।
इच्छा का मतलब होता है ना कि मैं अपनी कल्पनाशीलता में देखूँ तो कई बार मैं ये सोच रहा होता हूँ कि मैं कुछ हो जाऊँ। सुरेंद्र भैया माइक ऑन है।
भैया आपकी आवाज़ थोड़ा सा डिस्टर्ब हो रही है, आपकी आवाज़ आवाज़ जो है बीच बीच में डिस्टर्ब हो रही है।
सुरेंद्र भैया अच्छा अच्छा, अभी क्या स्थिति है आरपी सिंह भैया, आवाज ठीक आ रही है क्या?
अभी अभी ठीक है भैया, आप इसको कंटिन्यू कर दें।
अच्छा, तो आपको ठीक आ रही है सुरेंद्र भैया?
हाँ अभी ठीक आ रही है भैया।
ठीक, वो बीच में ना मैं पानी पीने लग गया था थोड़ा इसलिए।
जी जी जी।
तो इच्छा का मतलब है ना कि मैं कुछ हो जाऊँ, है ना।
जी।
विचार का मतलब है जो मैं होना चाह रहा हूं वो कैसे होऊंगा।
जी।
आशा का मतलब है वैसा होने में कोई मेरा सहयोग कर दे।
जी।
उदाहरण से इसको स्पष्ट करता हूं। मैं सुखी हो जाऊं, ये इच्छा है।
जी।
मैं सुखी कैसे हूं, है ना, कि कहाँ कहाँ पर ध्यान दूं, क्या क्या करूं, कैसे कैसे प्रयास करूं कि मैं सुखी हो जाऊं, ये विचार है,
जी।
है ना। उसमें आप मेरा कुछ सहयोग कर दें, ये आशा है।
जी भैया।
ना? मैं समृद्ध हो जाऊं, ये क्या हुआ, इच्छा हुआ।
जी।
अब समृद्ध कैसे होऊंगा, तो आवश्यकता को पहचानूंगा, कोई स्किल सीखूंगा, उससे अधिक उत्पादन करूंगा, कहीं कुछ नौकरी करूंगा, वो सब मिलाऊंगा, ये सब क्या हुआ, विचार हुआ।
जी। जी।
आवश्यकता पहचानने की समझ में आप कुछ सहयोग कर दें, मेरा कोई हुनर सीखने में आप कुछ सहयोग कर दें, ये क्या हो गया
आशा।
जी। तो ये इच्छा, विचार, आशा, ऐसे हम लोग अलग-अलग समझ सकते हैं। और ये तीनों शुरू में जब कल्पनाशीलता देखने जाएंगे ना, तो तीनों एकदम मिक्स होकर दिखती है, कई बार पता नहीं चलता है कि कहाँ इच्छा है, कहाँ विचार है, कहाँ आशा है। तो शुरू में बहुत परेशान ना हो, पूरे पूरे कल्पनाशीलता को देखें और उसके विषय वस्तु को पहचानें और ये देखें कि उससे आराम में आ रहे हैं कि परेशान हो रहे हैं, सुखी हो रहे हैं कि दुखी हो रहे हैं, हारमोनी में जा रहे हैं कि डिसहारमोनी में जा रहे हैं, वो मुख्य है।
जी भैया।
फिर धीरे धीरे जब थोड़ा अभ्यास हो जाएगा तब कल्पनाशीलता में ये फिल्टरिंग शुरू कर सकते हैं कि इस समय मैं कल्पनाशीलता में आशा को देख रहा हूँ या विचार को देख रहा हूँ या फिर <clears throat> इच्छा को देख रहा हूँ, है ना। वो थोड़े समय बाद ये काम और अच्छे से हो पाता है। जी सुरेंद्र भैया बताएं।
जी भैया, बहुत बहुत धन्यवाद भैया।
स्पष्ट।
हाँ स्पष्ट हुआ। अभी थोड़ा सा एक और मेरे मन में एक छोटा सा प्रश्न है, वो ये कि हमें ऐसा लगता है जब हम अपने आप को ऑब्जर्व करते हैं कि हमारा भाव पक्ष थोड़ा सा कमजोर है, तो उसे और मजबूत करने के लिए हमें क्या करना चाहिए?
जी।
बस एक मिनट भैया, थोड़ा पानी पीने लग गया था मैं। जी तो आप आप पहली बार कार्यशाला में प्रतिभाग कर रहे हैं, पहले भी कर चुके हैं?
जी। सर पहले भी कर चुके हैं।
अच्छा अच्छा, तो ठीक से देखेंगे ना, तो ये जो अभ्यास आपको हम बताए थे ना कल, या पहले भी बताया होगा, कि इस कल्पनाशीलता को देखना शुरू करें कि हमारी कल्पनाशीलता में चल क्या रहा है, है ना। और जो भी कल्पनाशीलता में चल रहा है, मैं उससे सुखी हो रहा हूं कि दुखी हो रहा हूं, हारमोनी में जा रहा हूं कि डिसहारमोनी में जा रहा हूं, आराम हूं मैं हूं कि परेशान हो रहा हूं, इसको देखना शुरू करें। तो जब जब ये लगे कि बेचैन हो रहा हूं, दुखी हो रहा हूं, आराम में नहीं हूं, परेशान हो रहा हूं, इसका मतलब है कि मेरे अंदर कोई ऐसा भाव चल रहा है जो मुझे सहज स्वीकार नहीं है, है ना।
जी।
तो उस क्षण थोड़ा होश पूर्वक देखें कि कंटेंट कल्पनाशीलता का चल क्या रहा है।
हम्म हम्म।
तो धीरे धीरे उसका कंटेंट पकड़ में आएगा, फिर ये भी दिखेगा कि ये सहज स्वीकार नहीं है। फिर एक कल्पनाशीलता पे प्रश्न खड़ा करते हैं कि भाई ये सहज स्वीकार नहीं है तो इसकी जगह क्या सहज स्वीकार है। फिर वो प्रश्न का उत्तर जब अपने भीतर से मिलता है तो फिर हम अपनी कल्पना में जो सहज स्वीकार है उसको चलाना शुरू करते हैं, है ना। तो जो भाव हमको सहज स्वीकार है, जैसे हमने कल्पनाशीलता को देखा तो बहुत बेचैन हो रहे हैं, पता लगा कि लोगों के लिए विरोध चल रहा है, इसको अपमानित करना है, इसने परेशान कर रखा है, इसने दिक्कत कर रखी है, तो उन सबके प्रति विरोध चल रहा है, उसके कारण मैं बेचैन हो रहा हूँ। तब मैं प्रश्न पूछता हूँ कि विरोध मेरे को सहज स्वीकार है क्या? तो नहीं सहज स्वीकार है। तो विरोध सहज स्वीकार है कि संबंध सहज स्वीकार है? तो उत्तर आता है संबंध सहज स्वीकार है। तो फिर इस बात पर भी कल्पनाशीलता हम चला सकते हैं कि जिनके साथ विरोध पहले हो गया है उसमें कैसे संबंध को ठीक किया जाए, कैसे वो संबंध ठीक हो सके, विरोध की जगह संबंध कैसे सुनिश्चित हो सके। तो जैसे ही आप उसको कल्पनाशीलता में चलाते हैं, आगे धीरे धीरे आपकी बेचैनी दूर हो जाएगी, आप आराम में आ जाते हैं। और यही प्रक्रिया है अपने भाव पक्ष को मजबूत करने का। जितना हम इस अभ्यास को करते जाएंगे, हमारा भाव पक्ष और मजबूत और मजबूत और मजबूत होता चला जाता है। सुरेंद्र भैया।
जी भैया, बहुत आ, आपकी बात से स्पष्ट हो गया। धन्यवाद भैया।
जी। तृप्ति दीदी।
अ, नमस्ते भैया।
नमस्ते, बताइए।
हाँ, नहीं अभी जो मैम बात कर रही थी उस बात से रिलेटेड मुझे एक बात याद आई कि जैसे उन्होंने कहा कि हम कुछ कमियां अपने लोगों की अपेक्षाएं पूरी नहीं कर पाते, उससे भी विश्वास कम होता है।
हम्म।
लेकिन ऐसा मेरा मानना है कि पता नहीं सही है या गलत है, लेकिन आ, नहीं होता विश्वास कम। जैसे एक मदर फादर है, बच्चे को मालूम है कि मेरे मदर फादर की लिमिटेशंस इतनी है, तो उसे कुछ कमियाँ रहती हैं लाइफ में, फिर वो बड़ा हो जाता है, अर्न करने लगता है, तो ऐसा नहीं है कि उसके लिए मदर फादर की ज़रूरत कम हो गई या भाव कम हो गया उनके प्रति।
जी।
लेकिन वो जो कमियाँ रहती हैं उन्हें वो अपने बच्चे को देता है। सारे दिन मेहनत करता है, बच्चे से मिल नहीं पाता या मतलब बाहर बाहर टूर पे रहता है, तब बच्चे में वो कमी, बच्चे को वो लगता है कि मेरे मदर फादर ने मुझे सब कुछ दिया, समय नहीं दिया। तो ये एक चक्र जैसा कुछ चलता रहता है। जैसे मेरी एक फ्रेंड है, उसकी मदर जॉब करती थी, वो अपनी मम्मी से कम बात कर पाती थी, कम मिल पाती थी, तो बोले मैं शादी के बाद ना मैं जॉब नहीं करूँगी, मैं अपने बच्चे को पूरा समय दूँगी क्योंकि मैंने मम्मी की कमी को बहुत खला है।
हम्म।
कुछ इस तरीके से होता है, मतलब उसमें कहीं भाव की कमी नहीं आती है कि अपनी मदर के प्रति।
जी। लेकिन ऐसा कह भी नहीं सकते, मतलब इसको जनरलाइज नहीं कर सकते।
हाँ। जी।
कुछ लोगों, कुछ लोग जो इसको आते हैं, आती है कमी, भाव बना रहता है, बल्कि जो कमी माँ बाप कर रहे हैं उसको बच्चे आगे बढ़ के पूरा करने का प्रयास करते हैं, अपने लिए भी, माँ बाप के लिए भी और अपने बच्चों के लिए भी।
हाँ जी। हाँ, वही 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 मेरा कहना है कि बहुत कम ऐसा होता है, रेयर।
और कुछ और कुछ लोग जो इस भाव को समझ नहीं पाते, है ना, आ,
जी। वो फिर गलत दिशा चले जाते हैं।
तो फिर आ, देखेंगे तो उसमें फिर डिमांड उनकी बढ़ती रहती है और डिमांड पूरी ना होने पे दूरी बढ़ती रहती है।
हाँ जी।
इसलिए उसको जनरलाइज नहीं कर सकते, व्यक्ति की समझ समझ पर निर्भर करता है।
हाँ जी। हाँ, समझ समझ पर फर्क होता है, पर मोस्टली ऐसा ही होता है कि जैसे पाँच बच्चे हैं, पाँच में से चार इस चीज को महसूस कर रहे हैं, एक नहीं कर रहा।
वही तो जितने लोग इस बात को समझ पाते हैं ये आसानी होता है इसको महसूस करना, इस भाव को। और जब नहीं समझ पाते हैं वही व्यक्ति, तो उनके लिए कठिनाई होती है।
हाँ
इतनी तो बात हो रही है, ये बात ठीक है
हाँ हाँ जी।
जी। जी बढ़िया जी। लखन लाल जी नमस्ते, आपका हैंड रेज है
जी भैया नमस्ते।
जी बताएँ।
भैया कल आपने एक शब्द यूज़ किया था मानस पटल, बस उसको थोड़ा जानना चाहता हूँ।
तो बेसिकली जो कल्पनाशीलता आप देख रहे हैं ना, है ना, आ, आ, लखन लाल जी आपका माइक ऑफ ऑन कर ले तो बातचीत करते रहेंगे हम लोग।
जी जी जी।
कल्पनाशीलता आप देख रहे हैं ना, जिसमें आपको चित्र चित्र, चित्र सा चलता हुआ दिखाई दे रहा है,
जी।
शब्द का प्रयोग किया था।
जी जी। तो कल्पनाशीलता ही लगभग मानस पटल है मुझे लगता
वही वही तो वो जो चल रहा होता है तो ऐसा लगता है कि किसी पर्दे पे चित्र सा चल रहा है, है ना। जब आप देखते हैं ना फिल्म, किसी पर्दे पे फिल्म चल रही है, ऐसे जब कल्पनाशीलता देखते हैं तो लगता है कोई पर्दा है और उस पर्दे पे फिल्म सी चल रही है,
जी। जी जी।
उसी को कह रहे हैं मानस पटल।
जी भैया।
भैया विनीता दीदी ने भी हैंड रेज किया था, उनसे हम लोग प्रश्न ले नहीं पाए।
हाँ नमस्ते भैया।
शिव कुमार जी।
जी जी शिव भैया।
हाँ भानु भैया प्रणाम।
नमस्ते नमस्ते भैया।
हाँ मेरी आवाज़ आ रही है भानु भैया आपको?
जी भैया, ठीक आवाज़ आ रही है, बताइए भैया।
हाँ भैया।
शिव भैया, आप फिर से अनम्यूट कर लीजिए, म्यूट हो गया है।
जी तो कल्पनाशीलता में इच्छा विचार आशा तीनों से कल्पना अपनी डेवलप होती है। तो मैं ये जानना चाह रहा था कि समझ और कल्पनाशीलता के बीच में भी क्या संबंध है?
तो ये जो भैया, जो सहज स्वीकृति से कल्पनाशीलता हमारे भीतर तय होती है ना, ये जो सहज स्वीकृति लिखा ना हमने साइड में, आप देख रहे होंगे ऊपर, ये तीसरे नंबर पे, तो जो कल्पनाशीलता हमारी सहज स्वीकृति के आधार पर डायरेक्शनल चलती है, उसको उससे तय होती है, वो सही समझ है, वो समझ से तय हो रहा है। अन्यथा जो दो सोर्सेज हैं वो समझ से तय हो रहे हैं, ऐसा ज़रूरी नहीं है।
जी भैया। अच्छा भैया इसमें एक प्रश्न और कर रहा था मैं कि जैसे हमारे मन जी भैया।
ये बात स्पष्ट हुई? ये बात स्पष्ट हुई पिछला वाला प्रश्न? जी ठीक, जी जी।
हाँ जी भानु भैया वही। दूसरा मैं ये पूछ रहा था जैसे हमारे मन में इच्छा विचार आशा तीनों से कल्पनाशीलता बनी तो हमारी कल्पनाशीलता सकारात्मक रहे और उसको हम सकारात्मकता को अपने जीवन में उतार पाए इसके लिए क्या किया जाए?
हम्म हम्म। तो उसके लिए भैया ये पाँच स्टेप का अभ्यास है एक, जिसके बारे में मैंने अभी थोड़ी देर पहले भी बात किया था। पहला स्टेप तो हम इस कल्पनाशीलता को देखना शुरू करें कि इसमें चल क्या रहा है। दूसरा स्टेप जो चल रहा है उससे हम आराम में है कि परेशान है, हारमोनी में है कि बेचैन है, है ना, सुखी है कि दुखी है, जो भी शब्दावली दे ले, लेकिन वो भी देखना महसूस महसूस करना शुरू करें, है ना। अगर दुखी है, है ना, तो हमारी कल्पनाशीलता बहुत पॉजिटिव नहीं चल रही है, कुछ ऐसा चल रहा है जो हम ही को सहज स्वीकार नहीं है, है ना। तो फिर ये देखना शुरू करें कि जो कल्पनाशीलता में चल रहा है वो हमको सहज स्वीकार है या नहीं। तो आप पाएँगे कि जो जो कल्पनाशीलता हमको सहज स्वीकार होती है उस कल्पनाशीलता में हम सुखी महसूस करते हैं, और जो जो कल्पनाशीलता हमारे अंदर चल रही होती है जो हमको सहज स्वीकार नहीं होती है उसी से हम दुखी महसूस करते हैं। ये बात आप अपने अंदर महसूस करेंगे, लेकिन मैं कह रहा हूं इसलिए मानिएगा नहीं। जब आप अपने अंदर इस अभ्यास को करिएगा तब ये बात आपके लिए ठीक से अपनी बात होगी। जब ये तीन स्टेप हो जाती है, हाँ, जब तीन स्टेप हो जाती है तो चौथा स्टेप आता है कि अगर मेरे अंदर कुछ ऐसा चल रहा है जो मुझे सहज स्वीकार नहीं है, जिसके कारण मैं दुखी हूँ, बेचैन हूँ, तो फिर मैं अपने प्रश्न पूछूँ कि ये अगर सहज स्वीकार नहीं है तो इसकी जगह क्या सहज स्वीकार है।
अब अभ्यास के बाद।
तो जैसा मैं कल से कह रहा हूँ, पहले दिन से ही कह रहा हूँ कि एक बार ठीक से सहज स्वीकृति को रिफर करें तो उत्तर अपने ही भीतर से आता है, तो वो उत्तर भी मिलता है कि विरोध की जगह संबंध से सहज स्वीकार है, अपमान की जगह सम्मान सहज स्वीकार है। अब एक बार जो सहज स्वीकृति हमको दिख गई, अब हम उसको वापस अपनी कल्पनाशीलता में चलाएँ।
तो ये जो पाँच स्टेप है, इसको जब हम करते जाते हैं तो हमारी कल्पनाशीलता में वो वाला भाग हटता चला जाता है जो हमको दुखी करता है, बेचैन करता है, परेशान करता है। और वो वाला भाग सुनिश्चित होता चला जाता है जो हमको सुखी करता है, आराम देता है है ना, और हमारे अंदर हारमोनी को बढ़ाता है। तो ये पाँच स्टेप का अभ्यास है जो हमारे अंदर अपनी कल्पनाशीलता को, है ना, आ, और आ, एक तरह से हारमोनी में और आ, सुख व्यवस्था में करने का आ, इसके माध्यम से काम हो सकता है। भैया शिव कुमार जी।
इस, इसका मतलब भानु भैया इसका मतलब ये हुआ अपनी सहज स्वीकृति मूल है। सहज स्वीकृति को हमें पहले समझना होगा।
जी जी जी, बिल्कुल बिल्कुल, ये मूल है। जितना हमारा ध्यान इस पे बना रहेगा उतनी हमारी कल्पनाशीलता व्यवस्थित बनी रहेगी। जितना इससे ध्यान हटेगा, मान्यता या संवेदना पर जाएगा, कल्पनाशीलता की हालत ऐसी होती रहेगी,
जी भैया जी।
है ना। और जितना सहज स्वीकृति पे होगा उतना हमारी कल्पनाशीलता हारमोनी में स्थायी होकर, है ना, एक निश्चित दिशा में चलना शुरू होती है।
वैसे भी भैया अपन अपने जीवन में प्रयोग करते हैं तो ये देखने में आया कि मान्यता संवेदना पर जो भी कार्य करते हैं उस दिशा में जाते हैं तो दुखी देता है। जबकि सहज स्वीकृति से जो काम करेंगे वो मैं आंतरिक रूप से सुख देता है। इसलिए सहज स्वीकृति आवश्यक
आंतरिक रूप से भी और भैया बाह्य रूप से भी। आंतरिक रूप से तो ऐसे कि मैं अपनी कल्पनाशीलता में विरोध चला रहा हूँ, भले किसी को पता चले ना चले, मैं तो दुख भोगी रहा होता हूँ, ये आंतरिक रूप से। अगर कल्पनाशीलता में संबंध, संबंध, सम्मान, स्नेह ये सब चला रहा हूँ तो भले किसी को पता चले ना चले, मैं सुख भोग रहा होता हूँ। तो ये तो आंतरिक रूप से। बाह्य रूप से भी जब मैं अपने में सम्मान के भाव को चला रहा हूँ, कल्पनाशीलता में स्नेह के भाव को, और दूसरे के साथ उस भाव के साथ जब व्यवहार करता हूँ तो दूसरा भी सुखी महसूस करता है। और जब दूसरा सुखी होता है तो वो पलट के जो हमारे साथ व्यवहार करता है वो भी अच्छा व्यवहार करता है। तो एक तरह से बाह्य सुख भी, बाहर भी व्यवस्था होना शुरू होता है, है ना। लेकिन यहाँ तो सुख गारंटी है, यहाँ तो खैर दूसरे की स्थिति पे निर्भर करेगा, दूसरा ध्यान देगा, आपके सही व्यवहार को ठीक से समझ पाएगा तो वो भी करता है, लेकिन चांसेस बढ़ जाते हैं। लेकिन अंतः सुख तो पक्का गारंटी है जिसको कह रहे हैं। बाह्य सुख में भी एक तरह से प्रतिशत बढ़ता चला जाता है।
जी भैया।
जी शिव कुमार जी।
ठीक है भैया धन्यवाद।
हेलो।
जी, तो इस अभ्यास को करें।
हेलो।
अभी आ रहा हूँ पुष्पेंद्र भैया, बस ऑन ही रखिए माइक को आप। तो शिव कुमार भैया, मैं सजेस्ट करूँगा पाँच स्टेप का जो अभ्यास हमने कहा था उसको करें, है ना, जितना भी उसको कर सकते हैं, और आपको क्वालिटेटिव शिफ्ट दिखेगा अपने कल्पनाशीलता में और अपने आराम में। कल आपने पहला स्टेप किया क्या, कुछ बता पाएँगे शिव कुमार भैया?
जी जी हाँ हाँ किया ना भैया?
अच्छा, आप देख पाए कुछ कल्पनाशीलता को?
हाँ भैया कल में बहुत सारी चीज़ चली एक साथ।
कोई कोई एक दो उदाहरण बता पाएँगे आप?
कल संबंधों को लेकर मैंने विचार किया तो एक नजदीकी संबंध में मेरे मन में आया कि यार अपन ने ऐसा करना था लेकिन अपन ऐसा नहीं कह पाए। तो जो अभी आपने एक पूर्व में किसी को बताया विश्वास वाली बात तो वही निकल के आई कि परस्पर हाँ जी।
अच्छा। जी जी। ऐसा देख पा रहे थे आप अपनी कल्पनाशीलता में सारा चीज देख पा रहे थे?
हाँ मैंने देख पाया कि परस्पर विश्वास की कमी आई।
आराम में जा रहे हैं कि बेचैन हो रहे हैं, ये भी महसूस कर पा रहे थे क्या?
जी भैया, बेचैन हुए भैया।
चैन हो रहे थे, मैं बहुत बढ़िया। अब धीरे धीरे देखिए कि उसमें क्या सहज स्वीकार है, क्या सहज स्वीकार नहीं है। अगले स्टेप चलिए तो ये काम अच्छी दिशा में जाएगा। बहुत बढ़िया भैया, शुभकामना आपको इस यात्रा के लिए, अंत यात्रा के लिए।
जी भैया। जी भैया, धन्यवाद।
बढ़िया। पुष्पेंद्र गर्ग जी नमस्ते।
हाँ नमस्ते सर। मैं सर, आ, सर मैं एक चीज नहीं समझ पा रहा हूँ कि कि सारे लोग मतलब अपने हिसाब से ठीक चल रहा है, लेकिन मेरे साथ एक दुविधा है सर।
क्या बताइए।
आ, मेरी वाइफ वो जॉब में है, वो अलग जगह रह रही हैं। मैं जॉब में हूँ, मैं अलग जगह रह रहा हूँ। और मेरा एक छोटा बेटा है, अ, तो वो अपनी माँ के साथ है, मतलब मेरी पत्नी के साथ है। तो सर इसमें समस्या ये आ रही है कि मेरी पत्नी का कहना है कि आप अ, अपने बच्चे को टाइम नहीं दे पा रहे हैं, और चूँकि हम लोग अलग अलग जगह से अलग अलग पे हैं, तो मेरे मन में वो है कि मैं टाइम दूं, लेकिन समय परिस्थिति ऐसी बन रही है कि मैं नहीं कर पा रहा हूँ। और यहाँ मेरे पिताजी की तबीयत खराब रहती है, वो अ, अलग स्थान पे है, तीसरी जगह पे है। तो मेरी माँ अ, वहाँ भी नहीं जा पा रही हैं बच्चे के पास, मतलब कि वो वहां पे रहें। तो तीनों लोग अपनी अपनी जगह पे सही हैं, लेकिन वो एक टकराव की स्थिति बन रही है और वो एक समझ में नहीं आ रहा कि उसको कैसे मैं मैनेज करूं।
जी।
और ये सब चीजें चल के मेरे मन में मतलब अ, मैं किसी से कुछ कह नहीं पा रहा हूँ, लेकिन आंतरिक अ, जो टेंशन है वो अपने आप में ही अ, चलती रहती है।
जी जी। जी भैया जी। आपके बच्चे की क्या उम्र है भैया?
अ, अभी ग्यारह माह है, नौ माह है।
अच्छा अच्छा, छोटे होंगे, छोटे होंगे। तो पत्नी भी आपकी जॉब में है कहीं पर?
जी।
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, मैं जो देख पाता हूँ ना, या कोई भी आदमी देखेगा तो बच्चे को तो एक तरह से माँ बाप से और बड़े बुजुर्गों से एक संरक्षण और एक ममता और एक वात्सल्य और स्नेह, इन सभी भावों की अपेक्षा तो रहती ही है, है ना। और ये उसकी प्रकृति सहज अपेक्षा है कि ये सारे भाव भी उसके, उसको मिले, समझ भी मिले और आवश्यक सुविधा भी मिले, है ना। ये बात तो ठीक है, है ना। लेकिन अभी परिस्थितियों बस हम लोग कहीं कहीं ऐसी जगह फंस जाते हैं कि जाते हैं तो दूसरी पीढ़ी छूटती है, दूसरी पीढ़ी का पूरा करने जाते हैं तो पहली पीढ़ी छूटती है। पुष्पेंद्र जी माइक को ऑन रखें तो हम लोग बातचीत भी कर पाएंगे।
जी।
है ना? तो ये एक कठिनाई फंस गई है है ना?
जी।
तो अभी आज हम लोग थोड़ा परिवार व्यवस्था पे चर्चा शुरू करेंगे तो उसमें भाव के बारे चर्चा होगी, विश्वास, सम्मान, स्नेह, ममता, ये सब भावों के बारे बात होगा। एक बार भाव हमको समझ में आ जाते हैं, सामने वाले को समझ में आ जाते हैं तो दूसरा व्यक्ति उस भाव से तृप्त होता रहता है कि भाई सामने वाला करना तो चाह रहा है, लेकिन परिस्थिति बस कर नहीं पा रहा है है ना?
जी।
लेकिन अगर उसका निष्कर्ष ये बन जाता है, भाव अगर ठीक नहीं रहते हैं तो उसका संदेह चला जाता है इस बात पर जब आप नहीं कर रहे होते हैं तो उसका संदेह चला जाता है कि वो करना ही नहीं चाह रहे।
जी। जी। बिल्कुल ऐसे ही है सर।
ये बन जाए कि करना ही नहीं चाह रहे हैं तो वो ज़्यादा परेशान होता है। लेकिन अगर उसको ये स्पष्ट हो जाए कि आप करना तो चाह रहे हैं, लेकिन परिस्थिति बस कर नहीं पा रहे हैं, अगर उसको स्पष्ट हो जाती है ना भाव की स्पष्टता के साथ तो परिस्थिति अलग तरह से दिखने लगती है। तो आज हम लोग अभी थोड़ी देर बाद भाव पे चर्चा शुरू करेंगे, विश्वास, सम्मान, स्नेह, इन सभी भावों पे। तो धीरे धीरे ये बात स्पष्ट होगी आपको भी और परिवार के अगर अन्य सदस्यों को भी ये बात स्पष्ट हो जाती है ना तो हम दूसरे को उसकी परिस्थिति के साथ देखना शुरू करते हैं, उसकी समस्याओं के साथ देखना शुरू करते हैं। फिर डिमांड और कंप्लेन की जगह उसकी समस्याओं में क्या हल निकल सकता है, हम कैसे सहयोग कर सकते हैं, उसका एक चर्चा शुरू होता है है ना। और अभी जो समस्या हो गई है कि हम दूसरों से डिमांड तो करते हैं, लेकिन उसकी समस्याओं के साथ हम उसको नहीं देख पाते और ये भी नहीं देख पाते कि हमारे डिमांड का कितना हिस्सा वो पूरा करने की जगह पे है और कितना को पूरा नहीं कर पा रहा है, जिसके लिए वो प्रयासरत है और खुद ही परेशान है है ना।
जी।
तो हम लोग भाव पे चर्चा करेंगे तो आपके साथ तो एक कंफर्टेबिलिटी हो सकता है बन जाए, लेकिन जो परिवार के अन्य सदस्य हैं अगर वो भी इस बात को, इस भाव के बात को समझ पाएँगे तो वो भी कंफर्टेबल हो पाते हैं, है ना।
सही बात है।
आज करेंगे इसको, आज प्रयास करेंगे।
जी, धन्यवाद।
हाँ।
धन्यवाद।
हेलो।
अब बस आ रहा हूँ मनीषी दीदी, मनीषा दीदी। पुष्पेंद्र भैया, आप जिस पीड़ा को शेयर कर रहे हैं ना, हम में से बहुत सारे लोग आज के दिन इस पीड़ा में फंस गए हैं, है ना। एक पीढ़ी कहीं और है, हम कहीं और है, तीसरी पीढ़ी कहीं और है, और उन तीनों पीढ़ी में तारतम्यता बिठाने में बहुत दिक्कत आ रही है। लेकिन अब धीरे धीरे हम अगली पीढ़ी को तो इस तरह तैयार कर सकते हैं कि वो हमारी तरह इस सिचुएशन में ना फंसे, है ना। और फिर धीरे धीरे अपने को भी निकालने का प्रयास कर सकते हैं।
जी।
उसमें समय तो लगता ही है, जिम्मेदारियाँ जितनी है वो सारी पूरी करनी पड़ती है, है ना। उसमें कोई अर्जेंट आ जाती है, किसी के लिए समय होता है, तो वो तो होगा, रहेगा, है ना। ठीक है पुष्पेंद्र जी।
धन्यवाद सर।
जी मनीषा दीदी।
भानु भैया नमस्ते।
नमस्ते दीदी।
अ, जी मैं अ, ये दूसरी बार अटेंड कर रही हूँ सेशन लेकिन अ, ईमानदारी से बताऊँगी पहली बार मैंने इतना उसको अ, गहराई से लिया ही नहीं था, इसलिए बहुत सी चीजें मैं नहीं समझ पाई थी।
जी बताइए। जी जी जी।
लेकिन अ, अभी जब मैं लगातार सुन रही हूँ तो बहुत ही अच्छी बातें हैं जो मेरे स्वयं के जीवन के लिए मुझे लग रहा बहुत उपयोगी हैं। और जैसे आपने आवश्यकताओं के बारे में बताया, समृद्धि, अ, ये सब मैं समझ पाई हूँ।
जी जी।
और अभी एक बात मुझे लग रहा कि मैं बताऊँ कि जैसे आपने बताया कि मैं कल्पनाशीलता को अगर मैं देखूँ तो मैंने, मैं महसूस करती हूँ कि कई बार मैं असहज और अंदर अंदर परेशान हो जाती हूँ, समझ में नहीं आता। तो आज मैं धन्यवाद आपको इसलिए करूँगी कि मैं समझ पा रही हूँ कि मैं अ- असहज जहाँ पर हूँ तो ऐसा कुछ मेरे जीवन में रिश्तों को लेकर है कि जो मुझे सहज स्वीकार नहीं, नहीं है शायद।
हम्म हम्म।
और आज मैं अब देख पा रही हूँ कि उन संबंधों को मैं बनाना चाह रही हूँ उतना ही अच्छा, ये मुझे सहज स्वीकार्य है। तो अब इस पे मुझे कार्य करना ही होगा और इसके लिए मैं खुद अपने आप को जिम्मेदार समझती हूँ कि मुझे इस कार्य को करना चाहिए।
जी जी।
तो मैं इस जो मन में एक जो दुविधा और असहजता जो एक मैं बता सकती हूँ कि वो तकलीफ तो देती है भैया।
बिल्कुल देती है दीदी, बिल्कुल देती है।
बिल्कुल, तो मैं उसको आज समझ पा रही हूँ तो मुझे बहुत अच्छा लगा, ये मेरे जीवन के लिए बहुत उपयोगी है।
हमारे एक दीदी, हमारे एक टीचर है ना, आपके बात से मुझे ध्यान आ रहा है, टीचर है जिनसे मैं बीटेक के दौरान भी हमारे शिक्षक थे जब मैं इंजीनियरिंग की पढ़ाई कर रहा था, और अभी भी जिस विषय वस्तु को मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ वो मैंने उन्हीं से पढ़ी है, प्रोफेसर जीपी बगाड़िया, वो हमारे टीचर रहे हैं।
धन्यवाद। जी जी जी। जी जी जी। जी। जी।
वो एक बार बता रहे थे कि वो अपने किसी मित्र के यहाँ गए मिलने, तो जो उनके मित्र थे उनके एक छोटे भाई भी रहे होंगे, तो दोनों भाइयों में कुछ झगड़ा चल रहा था, है ना।
जी जी।
तो अच्छा, इस तरह के विषयों पे जो लोग शिक्षक चर्चा करते हैं, किसी के घर जाइए तो अपनी बहुत सारी समस्याओं का प्रयास करते हैं कि इनके थ्रू सुलझ जाए, है ना। तो उनके भाई ने जो है, जो एक भाई थे, उन्होंने अपने दूसरे भाई की बहुत सारी शिकायत शुरू कर दी कि वो ऐसा गड़बड़ करते हैं, उनके साथ तो चल नहीं सकता, अब ये बंटवारा करना पड़ेगा, अब ये संबंध तोड़ना पड़ेगा। और आधा घंटा तक उन्होंने संबंध तोड़ने के बारे में बहुत सारी बातें गुस्से में कही।
जी जी।
सुनने के बाद गणेश जी जो हमारे टीचर थे, उन्होंने उनसे एक प्रश्न पूछा कि आप हमको पहले ये बताइए कि आपको भाई के साथ संबंध पूर्वक जीना सहज स्वीकार है कि विरोध सहज स्वीकार है? क्या उत्तर आया होगा दीदी?
संबंध पूर्वक।
स्वीकार है। बोले अगर सहज स्वीकार संबंध पूर्वक जीना है तो आधे घंटे से हम आप विरोध, हम आपको, मतलब आप हमसे विरोध की बातें क्यों कर रहे हैं? फिर हम आधे आधे घंटे इस पर भी तो चर्चा कर सकते थे कि भाई संबंध बिगड़ गए हैं, ये वापस कैसे ठीक हो।
जी जी।
बिल्कुल, बहुत अच्छा मार्गदर्शन भैया। और ये जनरली हम लोग करते हैं, हमारे साथ ऐसा होता है कि हम संबंध तो चाहते हैं लेकिन बातें विरोध वाली ही करते हैं।
जी। वाली कर रहे होते हैं ना एक बारी।
बिल्कुल बिल्कुल,
अच्छा जी, अच्छा बातें हो सकता है कि कम कर रहे हो विरोध वाली, लेकिन कल्पनाशीलता में विरोध खूब चला रहे होते हैं।
बहुत ज्यादा रहता है। जी जी।
है ना? <laughs> तो ये आपने बहुत महत्वपूर्ण बात ध्यान दिलाई हम सभी के लिए, इसीलिए मैं इस बात को भी शेयर कर रहा था कि अगर सह संबंध में सहज मतलब दूसरे के साथ संबंध सहज स्वीकार है तो हम घंटों बैठ के कल्पनाशीलता में विरोध क्यों चला रहे हैं, खुद दुख क्यों भोग रहे हैं और बाहर दुख उसको क्यों फैला रहे हैं, जबकि हम इस कल्पनाशीलता के शक्ति का प्रयोग इसलिए भी कर सकते थे कि वो संबंध वापस कैसे ठीक हो, क्या
लेकिन बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
से वापस मधुर हो सके।
बहुत अच्छा मार्गदर्शन भैया, बहुत अच्छा मार्गदर्शन मिला, बहुत बहुत धन्यवाद।
जी दीदी, thank you.
Hello.
जी जी भैया, जी भैया।
अ, सर नमस्ते। हेलो।
नेम का स्पेलिंग है, आ, आप थोड़ा नाम एक बार अपना प्रोनाउंस कर देंगे भैया?
कटवा मानसरी जी।
मैं जी।
हाँ, अ, क- अ, कटवा मंसारे।
कडवा मंसारी जी, जी कडवा भैया नमस्ते, बताएँ।
सर नमस्ते सर नमस्ते। अ, सर मैं ये थोड़ा सा ये समझ नहीं पाया हूँ, इच्छाएँ बहुत सारी होती हैं और अ, और उनके साथ हम चाहते हैं आशा का कैसा संबंध पूरा हो सकता है, थोड़ा सा इस पे जी।
जी। जी। तो आप ने कहा कि हमारी इच्छाएँ बहुत सारी होती हैं, वो सारी इच्छाएँ हमारी जो पूरी होने की आशा है वो कैसे पूरी हो सकती है, क्या ये प्रश्न है भैया आपका, कादवा भैया?
जी। क्लियर सर, यही है सर।
प्रश्न आप माइक ओपन खुला ही रखिए, बातचीत करेंगे हम लोग, है ना?
जी जी सर।
तो या मैं थोड़ा ये जानना चाहूँगा कि जैसे हमारी कोई इच्छा हो रही है, है ना, बहुत सारी इच्छाएँ हो रही हैं, तो हम अपनी सारी इच्छाएँ पूरा करना चाहते हैं, क्योंकि कई बार हमको ऐसा मान्यता पीछे काम करता है कि अगर हमारी सारी इच्छाएँ पूरी हो गई तो हम सुखी हो जाएँगे,
जी। जी। बराबर बराबर।
ना। लेकिन ध्यान से देखें तो हमारे अंदर बहुत सारी इच्छाएँ होती हैं जो सही होती हैं और बहुत सारी इच्छाएँ होती हैं जो गलत भी होती हैं।
बराबर।
कोई आदमी हमारे साथ बदतमीजी कर दे तो ऐसा मन करता है कि उसको उठा के पटक ही दे, है ना।
जी जी जी।
अब अगर हमने इच्छा पूरी कर दी, हमने उसको उठा के पटक दिया तो, तो वो भी पटकने वाला हमको देर सवेर।
बराबर।
और भी कई इच्छा हो जाती है कई बार चलते चलते कि भाई इसको तो पीट ही दें, इसको तो मार ही दें। तो आप देखेंगे तो सही इच्छा पूरा होने से सुखी होते हैं, न कि सारी इच्छाएँ पूरा होने से सुखी होते हैं।
जी जी।
एक तो इसको जांचने की आवश्यकता है। क्या आपको लगता है कि सभी इच्छाएँ पूरा होने से सुखी होंगे कि सही इच्छा पूरा होने से सुखी होंगे?
बहुत बिल्कुल बहुत सही सही इच्छा पूरी होने पर।
सही इच्छा, है ना। तो पहला काम तो ये कि कोई इच्छा हुई तो हम पहले इसको पूरा करने के लिए दौड़ पड़े, उससे अच्छा ये है कि जाँच ले कि वो इच्छा सही है कि गलत है।
जी, बिल्कुल बहुत सही। हम्म। बराबर।
बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल क्लियर हुआ अब मैं।
तो कैसे जांचेंगे कि वो इच्छा सही है कि गलत है? तो हम देख लें कि जिस इच्छा को हम पूरा करने की सोच रहे हैं वो हमको सहज स्वीकार है कि नहीं, है ना?
नहीं, सहज स्वीकृति के आधार पर उसको जांचें।
जो इच्छा सहज स्वीकार है वो सही है, उसको पूरा करके आप सुखी होंगे। मान्यता या संवेदना वाली इच्छा को पूरा करके आप सुखी होंगे कि दुखी होंगे ये तय नहीं है। उदाहरण के तौर पे एक और उदाहरण मैं आपको बताता हूँ कि है ना, जैसे है ना, आ, मेरी आवाज तो पहुँची रही होगी, है ना?
जी।
तो जैसे भैया ना आ, कि किसी के किसी के है ना माँ बाप जैसे हैं, तो माँ बाप जो है बहुत सारा मेहनत करते हैं अपने खुद के सपनों को पूरा करने का, उसमें से कुछ हो पाते हैं कुछ नहीं हो पाते हैं, तो वो सोचने लगते हैं चलिए अब जो सपने शेष रह गए बच्चा बड़ा होके पूरा करेगा।
जी, जी, जी। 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 जी, जी।
तो जैसे कोई पिताजी अपने बच्चे से कह रहे हैं कि बेटा तुम्हारे जो दादाजी थे अपने गाँव के सबसे धनी आदमी थे, गाँव के सब लोग आके सुबह शाम जो है अपने घर पे बैठा करते थे, क्या रुतबा था तुम्हारे दादाजी के समय में हमारे परिवार का, इतने धनी व्यक्ति थे हम लोग। वो तो बीच में परिस्थितियाँ खराब हो गई कि हम लोग की आर्थिक स्थिति बिगड़ गई। अब तुमसे हमारी ये अपेक्षा है कि तुम वापस अपने घर को वैसा ही रिचेस्ट गाँव में बना दो, धनी गाँव में बना दो। अब ये पिताजी बच्चे से के लिए इस बच्चे से इच्छा रखते हैं, ये इच्छा सही है कि गलत, इसको कैसे जांचेंगे?
जी।
तो अगर अगर जो बच्चा पिताजी की इच्छा पूरा करने लग गया सीधे सीधे तो क्या होगा? पूरे गाँव में क्या सभी लोग सबसे रिचेस्ट हो सकते हैं?
संभव नहीं।
संभव नहीं है, है ना? हाँ, संभव ये जरूर हो सकता है कि गाँव के सभी लोग समृद्ध हो जाए,
समृद्ध हो जाए।
ये हो सकता है, है ना? ये तो हो सकता है।
जी।
तो अगर पिताजी ये इच्छा रख रहे हैं कि ये हमको गाँव का सबसे धनी बना दे और एक दूसरी इच्छा कि हमको समृद्ध बना दे, तो दोनों में से कौन सी इच्छा को सही कहें कौन से गलत कहें, इसके लिए आप अपने से प्रश्न पूछ के देखिए कि गाँव का सबसे धनी हो जाना सहज स्वीकार है कि हमारा परिवार समृद्ध हो जाए ये सहज स्वीकार है।
परिवार समृद्ध हो जाए।
है। तो अगर कोई हमारे ऊपर गलत इच्छा थोप रहा है और पिताजी ही क्यों नहीं गलत इच्छा थोप रहे और बच्चा अगर पूरा करने लग जाए उसको, तो पूरा ना कर पाए तो भी परेशान, और पूरा कर देगा भैया तो भी परेशान, क्योंकि लेट से मेहनत करके 20 साल में गाँव का सबसे धनी परिवार बना दिया और पड़ोस के दो आदमी का दो बिजनेस नया खुल जाएगा तो उसका परिवार आराम में आएगा, परेशान होगा उससे, है ना?
जी, जी। जी।
तो जैसे बच्चे ने मेहनत करके पिताजी को गाँव का सबसे धनी आदमी बना दिया, पड़ोस वाले घर में थोड़ा दो बिजनेस और खोल दिया, उनका भी पैसा बढ़ने लगा।
जी।
अब इनका घर आराम में रहेगा सबसे धनी होने के बावजूद भी कि परेशान होगा?
परेशान होगा।
परेशान होगा। तो गलत इच्छा अगर पूरा कर लिया तो भी परेशान होते हैं, नहीं पूरा किया तो भी परेशान होते हैं।
हुँ।
इसलिए इच्छा सही है कि नहीं उसकी जाँच जरूरी है।
पूरा करने से पहले। तो आपकी सौ, दो सौ इच्छाएँ हैं, तो सभी को पूरा करने की जगह पहले उनकी जाँच कर ली जाए कि इसमें से कौन सा सहज स्वीकार है, कौन सा सहज स्वीकार नहीं है। तो आप देखेंगे उसकी लिस्ट काफी सीमित हो जाएगी।
नहीं है। बराबर बराबर।
उनमें से कुछ को तो आप पूरा करने की जगह पे तुरंत होंगे, कुछ के लिए हो सकता है कि आपको थोड़ी योग्यता अपनी बढ़ानी पड़े, कुछ के लिए हो सकता है कि और लोगों से कुछ सहयोग लेना पड़े, कुछ के लिए हो सकता है कि थोड़ा ज्यादा समय लगे, कुछ के लिए कम समय लगे, लेकिन यात्रा धीरे धीरे चल पड़ती है। और आज जितना सुख महसूस करते हैं, दो साल बाद उससे अधिक, चार साल बाद उससे अधिक, छह साल बाद उससे अधिक, तो अपना विश्वास बनता चला जाता है।
क्लियर।
इत, जी, इतनी बात कहना चाहता था कालू भैया मैं आपसे।
जी।
जी भैया।
भैया नमस्ते।
नमस्ते साक्षी जी।
मैं
दीदी जी बताएँ।
हम कल कल मैंने वो प्रैक्टिस करके देखी पाँच मिनट के लिए।
जी जी।
पर आप बिलीव नहीं करेंगे कि मैं रात भर सोई ही नहीं।
अच्छा। <laughs> जी जी जी।
मतलब उस पाँच मिनट ने मेरे को पूरे विचार करने पे मजबूर कर दिया सर और उसका परिणाम ये हुआ कि बेटे के मेरा पाँच साल का बेटा है और जैसा अभी पहले भैया बता रहे थे कि वो आ, मतलब
जी जी।
अलग कहीं रहते हैं और उनकी वाइफ अलग रहती हैं। मेरे साथ भी कुछ ऐसी ही कंडीशन है सर। तो अब होता ये है कि बेटू को देखने वाला कोई नहीं, मैं उसको लेके कॉलेज जाती हूँ, तो मुझे उसमें भी आज कल रात में बड़ा अपराध बोध सा फील हो रहा था सर, और मैं ये खुद ही नहीं समझ पा रही थी कि मुझे सहज स्वीकार क्या है।
जी।
मतलब मैं आपको, आप मेरी कंडीशन समझ पा रहे हैं शायद।
जी। जी दीदी। बिल्कुल समझ पा रहा हूँ, बिल्कुल बिल्कुल। <clears throat> दीदी एक बार हम लोग ना, मैं ही पंजाब में वर्कशॉप ले रहा था, पंजाब में, तो पंजाब के लोग तो एकदम स्ट्रेट फॉरवर्ड होते हैं, जैसा महसूस करते हैं सीधे सीधे बोल देते हैं एकदम धड़ाक से, है ना।
अच्छा। हम्म हम्म। जी जी जी।
तो मैंने पहले दिन शिविर शुरू किया और कहा कल्पनाशीलता को देखिए, जैसे कह रहा हूँ आप लोगों से, है ना।
जी जी।
दूसरे दिन भी मैंने थोड़ा कहा कि देखिए, और तीसरे दिन भी हमने कहा, थोड़ा दबाव दे दिया कि सभी लोग देखिए, ठीक से देखिए, है ना, कि सुखी हो रहे हैं कि दुखी हो रहे हैं।
जी जी।
तो एक थे व्यक्ति, है ना, पार्टिसिपेंट, वो काफी नाराज हो गए। नाराज होके बोले कि सारी समस्या की जड़ आप है। तो हमने कहा क्या हो गया?
अच्छा।
तो बोले देखिए, आप कहते हैं कल्पनाशीलता देखिए, हम लोग जैसे ही अपने भीतर कल्पनाशीलता देखने जाते हैं, वहाँ तो इतनी बेचैनी है, इतना जो है तड़फ है, इतनी परेशानी है कि मन बाहर भाग जाता है, देख हिम्मत ही नहीं पड़ती कि अब उसको देखें, है ना। और जैसे ही हम बाहर भागते हैं, सुबह आप फिर शुरू हो जाते हैं कि कल्पनाशीलता देखिए।
जी। <laughs>
अब अंदर क्या देखे, वहाँ तो आग ही आग जल रही है।
हाँ सर, मतलब एक्चुअली बीच में मैंने बताया आपसे शेयर किया था पर क्योंकि आप बहुत लोगों से मिलते जुलते हैं, भूल गए होंगे कि मुझे हुआ कोरोना, पूरी फैमिली को हुआ, तो उस बीच बच्चे को रखने वाला कोई नहीं था, बच्चा ठीक था, तो हमने काफी कोशिश की सब जी जी सर, सबसे एक्सपेक्ट किया और फुलफिलमेंट नहीं हुआ।
तो जी। जी। जी जी। बताया था आपने, कल कल बताया था आपने इस बात को। जी जी।
रिसेंटली मैंने बायकॉट किया, अब मुझे किसी के साथ नहीं रहना है।
हम्म। हम्म हम्म।
तो कल तक मैं अब जैसे भी थी पर शांत थी। आज जब मैंने सोचना शुरू किया तो आप बिलीव नहीं करेंगे कि मेरे साथ क्या हुआ है।
हम्म। हम्म।
मतलब अभी भी मैं बताते समय मेरे आँसू निकल पड़ रहे हैं कि क्या मैंने बेटे के साथ सही किया, क्या मैंने मतलब
जी। वही तो
अपराध बोध में आ गई सर मैं।
वही तो दीदी ठीक से देखेंगे ना तो <clears throat> जब कल्पनाशीलता हम देखने जा रहे हैं ना तो अपने को थोड़ा है ना, जैसे हाँ, कभी आप नदी किनारे बैठी हैं दीदी?
हम्म। हाँ भैया।
नदी, हाँ, कभी जैसे नदी किनारे कोई बैठे ना तो आप हाँ, महसूस करेंगे कि नदी का पानी बहता जा रहा है और आप किनारे बैठे उसको देख रही हैं, है ना?
नहीं भैया। हम्म।
बहाव से प्रभावित नहीं हो रही है बल्कि बहाव के बाहर बैठी हुई है, है ना? और एक यह है कि हम नदी में ही उतर गए हैं, नदी के बहाव के साथ बहे चले जा रहे हैं।
हाँ।
ये दोनों स्थितियाँ एक ही है कि अलग-अलग है?
जी जी जी। अलग अलग है भैया।
तो ये जो कल्पनाशीलता आप देख रही हैं ना, एक नदी के प्रवाह की तरह आपको दिख रहा होगा,
जी।
है ना? अभी क्या हो गया आपके साथ कि आप उसके साथ बहे चले जा रही हैं।
हाँ भैया, कल मैंने मूवी की तरह देखा है।
हाँ।
आपने पाँच मिनट कहा, मैं पाँच सात घंटे देख ली।
अब आप उसके साथ बहे चले जा रही हैं। अब उसमें क्या होगा कि बहुत क-, आपको इस तरह की पीड़ा होगी, है ना? उसका उपाय क्या है कि हम अपने आप को जैसे नदी बह रही है और हम किनारे बैठ के बहती नदी को देख रहे हैं ना, वैसे थोड़ा अभ्यास करना होता है पहले।
बहुत पेन सर। जी जी।
तो हम कल्पनाशीलता को जब सीरियसली देखना शुरू करते हैं तो हम उसका मूल्यांकन ना करें कि उसमें क्या सही हुआ, क्या गलत हुआ, अच्छा हुआ कि बुरा हुआ, ये सब मूल्यांकन ना करें, सिर्फ देखें। ये थोड़ा कठिन होगा शुरू में क्योंकि हमारा अभ्यास है किसी भी चीज को देखते तुरंत उसका मूल्यांकन शुरू कर देना, है ना?
हाँ। इन्वॉल्वमेंट। जी जी सर।
लेकिन उस अभ्यास में थोड़ा अपना होश बनाए रखें कि हमको इसमें मूल्यांकन नहीं करना है, इसमें सही गलत नहीं ठहराना है, कुछ खींचातानी नहीं करनी, सिंपल देखना है कि चल क्या रहा है। और हम उससे बेचैन हो रहे हैं कि आराम में जा रहे हैं, धीरे धीरे उतने भर को महसूस करना है।
जी जी।
कुछ दिन तक इस अभ्यास को करेंगे ना तो वो जो बहाव में बह जाने वाला है उससे थोड़ा बाहर निकल के किनारे खड़े हो पाने का अभ्यास हो पाएगा।
हाँ हाँ।
फिर जाकर साहस करके ना धीरे धीरे उसको ठीक कर पाएँगे। अभी स्थिति वैसी है ना दीदी, जैसे आप कहीं बाहर चले जाएँ घर बंद करके, दो चार साल बाद लौट के आके घर को खोलें तो घर की हालत कैसी मिलती है?
हम्म हम्म।
एकदम कचरा मिलता है ना। लगता है एक आध दिन पड़ोसी के घर खाना पीना खा लें, धीरे धीरे इसकी सफाई करेंगे।
हाँ भैया।
तो आप किसी एक कमरे को थोड़ा साफ करते हैं, थोड़ा काम लायक बनाते हैं, फिर धीरे धीरे हफ्तों लगा के घर साफ करते हैं ना।
जी जी भैया।
अभी वैसा ही है, बहुत दिनों से बंद है दरवाज़ा, एकदम से खोला तो कचरा कचरा दिख रहा है है ना?
हाँ भैया। हाँ जी भैया।
तो अब उसको थोड़ा साहस करेंगे और, है ना, और थोड़ा अपनी एक दूरी बनाएँगे, उससे हम मूल्यांकन करने से बचें। जो चल रहा है सिर्फ़ देखेंगे और महसूस करेंगे कि उससे सुखी हो रहे हैं कि दुखी हो रहे हैं, इतना भर।
जी भैया।
बल्कि उसको भी अगर ना करें, सिर्फ़ देखेंगे, इतने भर को भी करें ना, तो आप उससे बाहर आ जाएँगे कुछ दिन, फिर देखें कि उससे सुखी हो रहे हैं कि दुखी हो रहे हैं, है ना। फिर धीरे धीरे जब आप देखने लग जाएँगे तो फिर उसमें एक एक पे काम होना शुरू होगा। बच्चे के ठीक से, है ना, जो कर पाए आगे वो भी दिखेगा, जो नहीं कर पाए वो भी दिखेगा। पड़ोसी लोगों के बारे में भी, जो रिश्तेदार थे उनके बारे भी दोनों चीजें दिखना शुरू होगा कि ये लोग ये ये कर पाए थे, ये ये नहीं कर पाए। क्योंकि आप भी देखेंगे बच्चे के लिए ना, ऐसा थोड़े होगा कि उसकी दस अपेक्षाएँ हैं या सौ अपेक्षाएँ हैं तो आपने एक भी पूरी नहीं की होगी।
जी जी भैया।
बहुत सारी कर पाती होंगी, बहुत सारी नहीं कर पाती होंगी।
जी जी भैया। हाँ।
ऐसा होता होगा कि बच्चा किसी अपेक्षा के लिए बहुत जिद करता होगा, अर्जेंट डिमांड उसको लगती होगी और आप नहीं कर पाती होंगी, है ना।
नहीं भैया, मुझे ये लगता है कि जब मैं नहीं थी, नहीं रहती हूँ घर में, बेटा यहाँ पे है, तो वो कैसे रह रहा है, मैं नहीं कर पा रही हूँ।
जी, एक पक्ष तो वो है।
हाँ।
जी, एक पक्ष तो वो है, है ना, लेकिन ठीक से देखेंगे तो आप दिन भर में बच्चे की अगर बीस अपेक्षाएँ हैं तो उसमें बहुत सारा पूरा कर पा रही होंगी, कुछ नहीं भी कर पा रही होंगी।
हाँ।
दूसरी तरफ़ देखें तो जिन रिश्तेदारों से दूरी बन गई है,
हम्म हम्म। नहीं एक्चुअली भैया, जैसे बच्चे के मामले में सोचती हूँ ना, तो बच्चे की क्या है, बच्चे की अपेक्षाएँ नहीं होती हैं आपसे, वो आपको खुद ढूंढनी होती है, इसलिए ज्यादा अपराध बोध है।
वही बच्चे की, हाँ मतलब बच, बच्चे की एक अपेक्षाएँ तो हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि छोटा बच्चा है तो वो अपनी अपेक्षा के लिए बहुत दूसरे को बाध्य नहीं कर पाता, जैसे हम आप किसी को जो है ना व्यक्त कर देते हैं, वो व्यक्त उस तरह से नहीं कर पाता।
आप समझे ना मेरी बात। हाँ जी। हाँ।
तो और
ही सेज टू मी कि समवन, मुझे किसी ने डांटा और मैंने पूछा बेटा आप रोए नहीं, तो उसने कहा मेरा मन तो था पर मैं रोया नहीं।
वही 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 है ना। तो अब धीरे धीरे देखेंगे उसको ना, तो <clears throat> ये दोनों तरफ़ से ध्यान जाना शुरू होगा, बच्चे के लिए भी और अन्य रिश्तेदार जिनसे हमको इतनी पीड़ा महसूस होती है ना उनके लिए भी, कि जिस तरह से बच्चे के लिए मैं बहुत कुछ करना चाह रही हूँ, कुछ कर पा रही हूँ, कुछ नहीं कर पा रही हूँ। हमारे लिए ऐसा नहीं है कि कुछ भी नहीं किए होंगे, कुछ तो किए ही होंगे ना। हो सकता है जिस समय आपको अर्जेंट नीड ना हो, वो नीड हो, उस समय कुछ लोग खड़े ना हुए हों, लेकिन पास्ट में देखेंगे तो कुछ कुछ तो किए ही होंगे, सौ में दो चार छह तो किए ही होंगे। तो जब ये दोनों पक्ष देखने लग जाते हैं ना कि जो कर पा रहे हैं और जो नहीं कर पा रहे हैं, जो किया गया है और जो नहीं किया गया है, तो धीरे धीरे हमारे अंदर की जो पीड़ा है वो कम होती है और हम सही मूल्यांकन की तरफ़ बढ़ पाते हैं। अभी बायस्ड मूल्यांकन करते हैं, है ना, जो नहीं किया गया है उसी को फोकस करते चले जाते हैं और पीड़ित होते चले जाते हैं, दूसरे के लिए भी और अपने लिए भी।
जी भैया।
क्या है, दोनों को किया जाए।
सर जी सर नमस्कार।
नेहा जी।
मेरा एक प्रश्न है सर जो बहुत ही तकलीफ़ दे रहा है और अभी जो चर्चा चल रही है जो जब से मैं अभी कनेक्ट हो पाई हूँ तो उसका एक उपाय मतलब एक उसका सलूशन मुझे आपसे जानना था। इच्छाओं पर बात की जा रही है, तो सर इच्छाएँ कुछ ऐसी हो जाती हैं कभी-कभी हमें पता भी रहता है कि हमारी इच्छाएँ गलत हैं, पर हम फिर भी उस इच्छा को पाने की कोशिश में लगे रहते हैं कि नहीं हमको करना ही है, हमको वो पाना ही है, और हमको पता भी चल जा रहा है कि हम उस चीज में गलत हैं। हमको कई लोग बोलते भी हैं कि आप इस रास्ते पर मत जाओ, ऐसी कोई इच्छा मत रखो जो आप कर ही नहीं पाओगे। तो सर उस परिस्थिति में हम क्या करें?
जी।
क्योंकि जब हमारी इच्छाएँ पूरी नहीं होती हैं तो सर वो हमको तकलीफ देती हैं और फिर हमारे साथ साथ पूरा परिवार हमारा दुखी हो जाता है।
बिल्कुल समझ जी, तो जैसे कोई इच्छा वन है ना, अगर आप देखें, मैं आपके प्रश्न को समझ रहा हूँ, जैसे कोई हमारी एक इच्छा है, है ना, अब ये इच्छा सहज स्वीकृति से भी आ सकती है, मान्यता से भी आ सकती है, है ना?
जी। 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 जी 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 जी।
तो ये किसी एम वन मान्यता से भी आ सकती है और किसी एम टू मान्यता से भी आ सकती है और सहज स्वीकृति से भी आ सकती है, सारी जगहों से आ सकती है।
जी यस सर। यस सर।
अब जब हम इस इच्छा को देखने जाते हैं तो कभी लगता है कि ये हमको सहज स्वीकार नहीं है, इसलिए इच्छा गलत है, है ना?
जी। जी। जी जी।
किसी मान्यता से आ रही है, ये मान्यता तो पूरी ही होनी चाहिए, है ना?
जी।
हम मतलब उस जिस मान्यता से ऑपरेट होके वो इच्छा आ रही है, है ना, हम उस मान्यता को बैकग्राउंड में सही माने रहते हैं।
जी जी।
तो जैसे है ना कि किसी ने एक मान्यता बना ली कि जो है कि जैसे को तैसा,
जी। जी।
ये एक मान्यता है, और हमको सहज स्वीकृति में ये दिख रहा है कि नहीं, जैसे दूसरे के साथ तो जो है वो मेरे जैसा ही है, तो उसके साथ तो जो संबंध पूर्वक ही जीना सहज स्वीकार है, है ना?
जी। जी।
तब आप देखेंगे दोनों बातों को अगर आपने सही मान लिया, इस मान्यता को भी और इसको भी, तो जिस समय सहज स्वीकृति पे ध्यान दिखेगा, लगेगा कि इच्छा आपकी सही है, और जिस समय सहज स्वीकृति से ध्यान हट जाएगा तो पीछे मान्यता आपने एक सही मान रखी है कि जो है जैसे को तैसा, तो आप वही मान को भी लगेगा कि ये सही ही है, या कहने को आप सहज स्वीकृति वाला कहते रहेंगे और बैकग्राउंड में मान्यता वाले को माने रहेंगे।
जी। जी हाँ। जी। जी।
तो इसलिए इच्छा सही है कि गलत है तय करने में कठिनाई होने लगती है।
जी।
तो इसका उपाय क्या है?
जी सर, बहुत ज्यादा।
तो इसका उपाय क्या है कि अगर किसी इच्छा को हम सीधे सीधे नहीं जांच पा रहे हैं या सहज स्वीकृति से देख लेने के बाद भी वो नहीं छूट रही है, तो हम ये देख लें कि हमारी इच्छा किन किन मान्यताओं से जुड़ के हमारे भीतर आ रही है।
जी। जी।
तो फिर इच्छा को अब छोड़कर उन मान्यताओं का ही मूल्यांकन ठीक से कर लें कि ये मान्यता सही है कि गलत है।
जी।
सही गलत है वो मूल्यांकन अगर हो जाती है तो उससे जुड़ी हुई इच्छा जो हमारे लिए व्यवस्था पैदा कर रही थी, धीरे धीरे वो व्यवस्था कम होती है और इच्छा हमारी लग जाती है।
जी। जी।
जी सर, बहुत धन्यवाद सर। ये एक ऐसा उलझन में डाल देती है ये चीज़। तो इच्छा पर बात हो रही थी तो माइंड में मेरे ये प्रश्न आया, मैंने कहा उसे क्लियर करना ज़रूरी है।
एग्जैक्टली सिर्फ़ सिर्फ़ जी जी। सिर्फ़ सिर्फ़ अगर इच्छा पर फोकस रहेगा तो सहज स्वीकृति से दिख जाने के बाद भी कि गलत है, हम कई बार इसीलिए नहीं छोड़ पाते क्योंकि उसके पीछे की मान्यता का मूल्यांकन नहीं किए रहते हैं और कहीं ना कहीं उसको सही माने रहते हैं, इसलिए छोड़ना भारी पड़ता है।
जी। जी सर। नहीं किए रहते हैं।
लेकिन अगर उस मूल्य मान्यता का भी ठीक ठीक मूल्यांकन हो जाए तो अब वो इच्छा अगर गलत है तो आसानी से छूट पाती है।
जी जी सर। जी सर, बहुत बहुत धन्यवाद सर।
Thank you, धन्यवाद नेहा जी। जी।
जी। सुप्रभात सर।
तो श्रद्धा ठाकुर जी नमस्ते।
जी नमस्ते सर। सर सबसे पहले तो मैं ये बोलना चाहूँगी, आपकी आवाज बहुत अच्छी है सर। <laughs> मतलब एक कल्पनाशीलता की बात, हम आपकी आवाज सुनकर हर प्रश्नों के उत्तर को इतने अच्छे से समझ पाते हैं और सुन पाते हैं, तो एक कल्पनाशीलता में पहुँच जाते हैं कि आपकी आवाज इतनी अच्छी है, तो मतलब आपको देखना भी चाहते हैं सर कि एक होता है ना, और, और बहुत अच्छी, मतलब एक सुकून मिलता है आपके हर प्रश्नों के उत्तर को सुन के।
जी जी।
मैं सच में अपना बताऊँ तो मैं ज्यादा विश्वास नहीं करती थी ये सब चीजों में कि अरे हाँ चलो होती रहती हैं सब कुछ, लेकिन दो दिनों से मैं ट्रेनिंग ले रही हूँ, मेरी मम्मी भी सुन रही हैं। पहले दिन मम्मी ने बोला कि ऐसी ट्रेनिंग चलती रहती है, लेकिन मम्मी भी आपकी बातों से इतनी प्रभावित हुई कि दो दिन में मम्मी भी आपकी बातें बिल्कुल ऐसे सुन रही हैं।
नमस्ते बोल दे हमारी तरफ़ से।
<laughs> जी जी, जैसे वो चलते हैं ना कुछ प्रवचन, मतलब मैं आपको प्रवचन नहीं बोल रही, मम्मी बकायदा बैठ के आपकी बातें सुनती हैं और बोलती हैं कि ऐसी ट्रेनिंग हमने पहली बार देखा जिसमें वाकई ये चीजें बताई जा रही हैं जिनकी आज के लोगों को कितनी ज्यादा जरूरत है। तो thank you.
क्या करती हैं आपकी माता जी?
मम्मी तो सर गृहिणी है घर।
वाह, बहुत महत्वपूर्ण काम कर रही हैं, तो उनसे एक दो लाइन बात करा दें तो हमको भी अच्छा लगेगा, हमको भी आशीर्वाद मिलेगा माता जी का।
जी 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 बिल्कुल सर, एक्चुअली मैं अभी ऊपर छत में चढ़ी हूँ, मेरे यहाँ थोड़ा नेटवर्क का प्रॉब्लम है बात करने के लिए।
कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, बिल्कुल हमारे तरफ से नमस्ते उनको फिर भूलिएगा अगर साथ में नहीं।
मम्मी ने। जी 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 बिल्कुल बिल्कुल, Thank you sir.
जी बताएँ। Ji.
Ji sir, मैं ये बोल रही थी, आ, आ, अभी तो हम लोग आनंदम वहाँ से आए सहयोगी मतलब लेकर बालमी से, काफी कुछ चीजें हैं, लेकिन अभी भी जैसे वहाँ ये बोला गया कि हम किसी से अपेक्षाएँ ना रखें, तो काफी कुछ कम हो गई, लेकिन फिर भी आ, पता नहीं क्यों हम, मतलब मैं शायद कुछ ज्यादा किसी से ऐसे अपेक्षाएँ रख लेती हूँ, और जब वह मेरे अनुरूप नहीं होती हैं या वह चीजें नहीं होती हैं तो मैं खुद को ही बहुत दुख पहुंचाती हूँ, और उस पर्सन के लिए या उस चीज परिस्थितियों के लिए उस व्यक्ति विशेष या जो भी हो एक अलग ही धारणा बना लेती हूँ, एक कल्पनाशीलता में पहुँच जाती हूँ शायद बहुत ज्यादा ही, और फिर उसके प्रति मेरा बिहेवियर ही चेंज हो जाता है।
हम्म।
मैं लाख चाहूँ कि नहीं मुझे इग्नोर करना है, नहीं करना है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं मैं वो पहले जैसा नहीं कर पाती हूँ। तो मतलब मैं बहुत कोशिश करती हूँ कि मैं ना सोचूं, पर कहीं ना कहीं वो चीजें आ जाती हैं। तो मुझे क्या करना चाहिए सर?
मैं दो स्टेप में आपके बात को उत्तर देने का प्रयास करूँगा। पहला स्टेप की जो भी मेरी अपेक्षा है ना किसी से, कोई पर्सन है ना, उससे हमारी कोई अपेक्षा है, कोई पी वन पर्सन है, इससे हमारी कोई अपेक्षा है, ये हम है है ना?
जी। जी।
तो हमारी जो भी अपेक्षा है, एक्सपेक्टेशन है, हम पहले तो ये जाँच लें कि हमारी अपेक्षा सही है कि गलत है।
हुँ।
अगर गलत है है ना, अगर हमारी अपेक्षा किसी से गलत है है ना, तो हम दूसरे आदमी से उसको पूरा करने की जिद करें या अपनी अपेक्षा ठीक कर लें,
जी। हुँ।
क्या करें?
सही है। <laughs> नहीं गलत तो मतलब
गलत अपेक्षा हटा दिए, लेकिन फिर भी सही अपेक्षाएँ तो रहेंगी।
जी, बिल्कुल।
गए हैं अपने बच्चे से ही तो अपेक्षा करेंगे ना, बच्चे से कि भाई वो उनके बुढ़ापे में उनके शरीर का ध्यान रखे, है ना।
हुँ।
सही अपेक्षा को माँ बाप बच्चे से ना करें तो दुनिया में किससे करें,
हुँ।
है ना। तो अपेक्षा तो रहेगी ना उनकी, या सही अपेक्षा भी है, लेकिन बच्चा कहीं परिस्थिति में फंस गया है, वो पूरा करना चाह रहा है लेकिन कर नहीं पा रहा है, तब ये बच्चे की चाहने की प्रॉब्लम नहीं है, बच्चे की योग्यता की प्रॉब्लम है कि ऐसी परिस्थितियों में फंस गया है कि चाह के भी नहीं कर पा रहा है। तो अगर समय रहते हम बच्चे की योग्यता को बढ़ा पाते कि कोई ऐसा मॉडल वो डेवलप कर पाता जिसमें माँ बाप के साथ रह पाता, माँ बाप को भी कर पाता, तो दोनों सुखी रह सकते थे। तो उपाय क्या है कि अगर दूसरा व्यक्ति हमारी सही अपेक्षाओं को पूरा करने के योग्य नहीं है, नहीं कर पा रहा है, तो हम अपनी अपेक्षा छोड़ दें या दूसरे आदमी में उस योग्यता को बढ़ाने का प्रयास करें कि आज नहीं तो कल हमारी अपेक्षा को पूरा कर सके। क्या करें?
जी, सही है।
तो दो विकल्प है। पहला स्टेप तो ये कि अगर हमारी अपेक्षा ठीक नहीं है तो हम अपनी अपेक्षा ठीक कर लें, एक काम।
हुँ।
लेकिन अगर अपेक्षा ठीक है फिर भी दूसरा नहीं पूरा कर रहा है ना, तो आप देखेंगे कि हम अब क्या करें, अपनी अपेक्षा छोड़ें या दूसरे की योग्यता बढ़ाएँ, क्या ठीक रहेगा?
हुँ। जी। सर हम तो बात करना ही छोड़ देते।
जो बात करना छोड़ दिए ना तो उससे अपेक्षा नहीं छूटी, संबंध को हमने जो है इग्नोर करना शुरू कर दिया,
जी सर, बिल्कुल वही।
है ना। जबकि होना क्या था कि हम दूसरे का कुछ सहयोग करें कि उसकी योग्यता बढ़ जाए, तो देर सवेर वो हमारी सही अपेक्षाओं को पूरा करने में सहयोगी हो जाता है,
हुँ। बिल्कुल।
है ना, है ना। तो ये बात तो बहुत ठीक है कि हम बहुत सारी अपेक्षाएँ लगा लेते हैं बिना ये जांचे कि वो सही है कि गलत।
जी।
इसलिए जो गलत अपेक्षाएँ हैं उनको जांच कर उनको फिल्टर करके हटाना तो बहुत महत्वपूर्ण है, अन्यथा हम उसी की बोझ में दबे रहते हैं।
जी सर।
एक काम।
हाँ, बिल्कुल, खुद परेशान
दूसरा काम, हमने जिन लोगों से अपेक्षाएँ लगा रखी हैं, सिर्फ अपेक्षा लगाने भर से काम नहीं चलेगा, ये भी जांचना पड़ेगा कि उसमें योग्यता है कि नहीं हमारी अपेक्षा को पूरा करने की। अगर नहीं है तो वो नहीं कर पाएगा, होगा कर पाएगा।
बिल्कुल। यस।
तो अगर नहीं है तो मैं फिर उसको थोड़ी योग्यता बढ़ाने में सहयोग कर दूँ तो देर सवेर वो पूरा भी कर पाएगा।
यस यस।
तो मैं भी आराम में आ पाऊँगा, उसको भी आराम दे पाऊँगा।
सही है, शायद गलत लोगों से ही लगा के बैठ जाते हैं, जो उस योग्य भी ना हो।
जी जी।
ये भी हो सकता है बहुत।
तो अभी अभी तो ज़्यादातर हम अपेक्षा पूरी ना होने पर नाराज़ होकर बैठ जाते हैं, दूसरे की योग्यता है कि नहीं वो देखते भी नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल, यस सर।
और संबंध ही छूटते चले जाते हैं।
जी जी जी, बिल्कुल। ओके, thank you sir. जी धन्यवाद सर।
नमस्ते।
हेलो।
जी श्रद्धा दुबे जी जी नमस्ते, बताइए।
हाँ, जी सर सर प्रणाम। मैं श्रद्धा ठाकुर जी के बाद मैं श्रद्धा दुबे सतना जिले से सर। अ, सर तीन दिनों से सुन रही हूँ आपको, बहुत अच्छा लग रहा है, बहुत शांति मिल रही है सर। बहुत सारे सवालों के जवाब बिना पूछे ही अपने आप मिल मिल जा रहे हैं। बट सर एक दुविधा है कि अ, मन में जैसा कि आपने कहा तो कल सर बहुत सारे अ, खुद में ही अंतर विचारों में ही बड़ा द्वंद चलता रहता है।
जी जी।
क्योंकि जैसा आपने कहा कि अगर माँ बाप बच्चे से अपेक्षा नहीं करेंगे और बच्चा माँ बाप से, तो चल चूँकि हम लोग सर गृहस्थ जीवन में है तो पति पत्नी से और पत्नी पति से नहीं करेगा अपेक्षाएँ, तो सर ये तो नेचुरल है, होना ही।
जी जी।
बट सही चीजों के लिए सर अ, अ, अगर बोलना कि ये गलत चीजों का विरोध करना सर ये गलत है क्या? हम शांत होकर या अ, उसके लिए कुछ प्रार्थना करके तो ये सब चीजें नहीं खत्म कर सकते ना सर, शांत नहीं हो सकते, उसको बताना पड़ेगा कि ये गलत है सर।
जी जी जी।
जी सर।
तो <clears throat> अभी दिक्कत क्या होती है ना दीदी कि हम दूसरे आदमी को जिस तरीके से बताते हैं ना कि ये गलत है,
जी। जी।
उस तरीके से ज़्यादा आहत होता है बजाय इसके कि हम गलत कह रहे हैं।
जी जी।
जैसे जब हम गलत कह रहे होते हैं ना तो उसको क्या सेंस जाता है, हम उसकी बात किसी बात को गलत कह रहे हैं कि उसको गलत कह रहे हैं। अगर उसको ये सेंस गया कि उसको गलत कह रहे हैं तब तो ब्लास्ट होता है, लेकिन ये सेंस कन्वे कर पाए कि नहीं वो ठीक है, अभी जो बात कह रहा है वो ठीक नहीं लग रही,
जी, उसकी आदतों पर। जी। जी जी। जी।
तब वो आराम से धीरे धीरे हमारी बात को सुन पाता है,
जी।
है ना। और जिस बात को हम उसे कन्वे कर रहे हैं ना, तो दस बातें वो कहता है, दस बात में कोई तीन बात चार बात सही होती है, दो तीन बात गलत भी होती है,
जी
है ना। अब हम शुरू किधर से करते हैं उससे बातचीत करना, जितनी उसने सही कही है वो पहले बताते हैं कि जो उसने गलत की है उसको लेके बखेड़ा पहले खड़ा कर लेते हैं,
जी। हाँ, गलत को ही बखेड़ा खड़ा करते हैं सर। जी।
पूरी बन जाती है शुरू में, जबकि ठीक तरीका तो ये है कि भाई दस बातें उसने कही है, जितनी बातें उसने सह, से हम सहमत हैं जो सही लग रही है वो हम कन्वे करें, उससे एक आपस में कंफर्टेबिलिटी बनती है, सुनने की स्वीकृति बनती है।
जी। हम्म,
फिर जाकर के हम बता सकते हैं कि आपकी इन इन बातों से हमको ये ये समस्याएँ होती हुई दिख रही हैं।
है ना? तो या तो आप हमको स्पष्ट करो कि हमको ठीक नहीं दिख रहा, या फिर इसकी जगह क्या और ऐड किया जाए कि इसमें समस्याएँ ठीक हो जाए, है ना? उस पर हम लोग बैठ के चर्चा कर लें, है ना? तो धीरे धीरे वो कंफर्टेबिलिटी ठीक होती है। तो वैसे भी ठीक से देखे ना तो संबंध का मतलब ये नहीं होता है कि सामने वाले की हर सही गलत बात को बिना जांचे करते रहना, ये तो मजबूरी है, संबंध नहीं है।
जी बिल्कुल सर।
संबंध तो ये है कि एक इतनी कंफर्टेबिलिटी हमारी आपकी हो जाए कि मैं आपकी सही बात को सही भी कह सकूँ और गलत बात को गलत कह, गलत है ये कह के वो कैसे सही उसमें हो सकता है, सहयोग भी कर सकूँ।
जी सर।
बिना जांचे हर बात को मानना संबंध नहीं है, ये मजबूरी है, कंप्रोमाइज है, और कंप्रोमाइज संबंध नहीं है, है ना।
जी। जी सर, रिश्तों में सर प्रेम होना बहुत जरूरी है मेरे हिसाब से तो।
प्रेम होने का मतलब ये नहीं है कि दूसरे किसी हाँ, हाँ, और सामने वाले की हर सही गलत बात को उसमें हम जांचे ही नहीं।
तभी जी। जी जी बिल्कुल सर। जी।
प्रेम होने का मतलब ज्यादा जिम्मेदारी है कि भाई सही करेंगे और जहां सही नहीं हो रहा उस पर चर्चा करेंगे और मिलजुल करके सही करेंगे,
जी जी। करेंगे। जी sir, thank you so much sir.
है ना।
Sir एक भ्रम और भी खत्म हुआ है कि जो इंजीनियर्स होते हैं वो सर आपको सुन के पता चला कि वो सर बहुत, अभी तक मेरे दिमाग में ये था सर कि वो सोशल नहीं होते, सामाजिक नहीं होते, उनके उनको ये सब मानवीय मूल बातें समझ में नहीं आती, व्यवहार संबंध। सर आज वो भ्रम भी मेरा बहुत बड़ा टूटा है, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद सर। बहुत शांति मिली सर, बहुत सुकून मिला, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद सर।
भी यात्रा हम सब लोग को मिलजुल के अपने लिए और औरों के लिए करनी है।
जी सर।
जी नमस्ते नीता शर्मा जी, नमस्ते।
जी सर। सर आपका बहुत बहुत प्रणाम, जय गुरुदेव।
जी।
मैं अपने बारे में थोड़ा सा ये बताना चाह रही हूँ कि मैं ये सत्संग जय गुरुदेव संघर्ष समिति आपने सुना होगा, उसमें जुड़ी हुई हूँ। तो
तो आप अपने प्रश्न को रखें दीदी।
जी सर, तो मैं ये सोचती हूँ सर कि मतलब जो संदेश मिलता है कि हमें किसी के साथ बुरा नहीं करना, तो ये तो ठीक है, लेकिन कोई कोई जब हमें बार बार हमारे साथ बुरा कर रहा होता, हमारे प्रश्न है सर कि जब कोई बार बार बुरा कर रहा हो या परेशान कर रहा हो तो हमें उसे, हम तो उसे माफ करते जा रहे हैं, फिर भी उसे संतोष नहीं है।
हम्म।
तो ये हम कैसे स्वीकार करें कि जो वह हमें परेशानियां दे रहा है या जो प्रताड़ना दे रहा है वह सही कर रहा है या गलत, क्या या उसका कार्य उसे सुख दे रहा है पर मुझे तो दुखी दे रहा है ना।
जी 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 दीदी, आज हम लोग संबंध के बारे बातचीत शुरू करेंगे, है ना, अभी इस प्रश्न उत्तर की चर्चा के बाद। तो उसके बाद आपके प्रश्न को और गहराई से मैं उत्तर दे पाऊंगा। हम लोग भाव पे बात करेंगे। तो जैसा मैं थोड़ी देर पहले कह रहा था ना कि किसी ने कुछ काम किया जो मुझे दुख दे रहा है, तो मैं दो तरह से उस काम का मूल्यांकन कर सकता हूँ। एक तरीका तो ये कि मुझे दिख रहा है कि सामने वाला उस गलत काम को करना नहीं चाह रहा है, लेकिन उसकी योग्यता नहीं है कि वो देख पाए कि सही या गलत है, इसलिए वो ऐसा कर रहा है, चाह नहीं रहा है करना। एक तरीका देखने का ये है। एक तरीका ये है कि नहीं नहीं वो जानबूझ के कर रहा है,
हम्म,
तब ये दोनों तरीके से जब मैं मूल्यांकन करूँगा तो मेरे पे प्रभाव एक ही जैसा पड़ता है कि अलग अलग पड़ता है?
अलग अलग पड़ेगा सर प्रभाव।
है ना? तो आज हम लोग इसके बारे में बात करेंगे तो और स्पष्टता होगी कि मेरे
और सर ये दो चीजें जो इस पे दिख रही हैं स्क्रीन पे परतंत्रता और संवेदना इन पर भी थोड़ा सा आप हमें मोटिवेशन करें।
जी। अभी अभी जस्ट मैं बात कर देता हूँ, उस पर अच्छा ध्यान दिलाया आपने। मैं एक बार इस पर बात करके तब तब अगला प्रश्न लूँगा। जी दीदी। तो जैसे संवेद के बारे में मैंने लिखा है ना तो जैसे हम लोग देखेंगे ना कि हम लोग के पास कुछ <clears throat> है ना, जैसे आँख है है ना, आँख है, नाक है, कान है, जीभ है, त्वचा है है ना, ये सब।
जी। जी।
तो आँख से हम देखने का काम करते हैं, नाक से सूंघने का, जीभ से स्वाद लेने का, त्वचा से स्पर्श का, है ना, ऐसे कान से ध्वनि का। तो ये जो सूचनाएँ हम बाहर से अपने इन इंद्रियों के माध्यम से लेते हैं वो संवेदना है
जी।
है ना।
तो सर जैसे बाहर तो जैसे सामने एक पर्सन खड़ा हुआ है तो उसकी संवेदनाएँ भी तो हमारे अंदर आती रहती है, उसकी आँख से, हाथ से, कान से।
बिल्कुल बिल्कुल। तो वो जो बोल रहा है, वो जो मैं सुन रहा हूँ कान से, वो भी संवेदना है। उसके रूप को जो देख रहा हूँ, उसके बनावट को देख रहा हूँ आँख से, वो भी संवेदना है। उसने हमारे त्वचा को स्पर्श किया, ये भी संवेदना है है ना। तो ये सब संवेदनाओं से जो इनपुट आ रही हैं, है ना, ये जो आँख, नाक, कान, त्वचा और इन सबसे, ये सब हमारे लिए संवेदना है है ना।
जी।
एक तो ये है, और दूसरा मान्यता है। तो उस समय मान्यता में देखेंगे तो जरूरी नहीं है कि उस समय संवेदनाओं से कोई हमारे पास इनपुट आ रहा हो, लेकिन हमने पहले से अपने भीतर कुछ मान्यता बना रखी है कि इस तरह के लोग अच्छे होते हैं, इस तरह के लोग खराब होते हैं, ऐसा होता है तो सम्मान होता है, ऐसा ही सही होता है। ये सब क्या है, हमारी मान्यताएँ हैं, है ना।
जी। और सर कभी कभी हम ये मान लेते हैं कि मतलब जो उनका निर्णय या किसी का निर्णय है वो सही है, और कभी कभी ये मानते हैं कि उन्होंने निर्णय दिया वो बिल्कुल सही नहीं है, और एक्चुअली वो सही नहीं होता है, तो उसके संबंध में फिर क्या मानेंगे?
तो ठीक से देखेंगे ना तो सामने वाला व्यक्ति या हम या कोई भी किसी भी बात को सही गलत ठहराते हैं, उसके कई आधार हो सकते हैं। तो जैसे मैं मान्यताओं के आधार पर भी किसी बात को मैच कर सकता हूँ कि उसने कुछ कहा, अगर वो मेरी मान्यता से मैच कर गया तो मैं कहूँगा सही है, और मान्यता से मैच नहीं किया तो मैं कह दूँगा गलत है, है ना।
जी।
तो आज मेरी मान्यता से मैच कर गया और मैंने कह दिया सही है, लेकिन चार दिन बाद मेरी मान्यता ही बदल गई तो वही बात मुझे खराब लगने लगती है। तो मान्यता के आधार पर मैं या कोई किसी बात को जब सही गलत ठहराते हैं ना, तो उसमें स्थिरता नहीं रहती। तो इसलिए हम उस बात को मान्यता के आधार पर सही गलत ठहराने की जगह सहज स्वीकृति के आधार पर जाँच के देख लें कि ये जो बात कही जा रही है ये सहज स्वीकार है कि नहीं।
सहज स्वीकृति कभी बदलती नहीं है, इसलिए अगर इसके आधार पर हमने उस बात को जाँच लिया तो हम स्थिर हो जाते हैं कि हाँ ये बात सही है, ऐसा करके मैं आराम में आता हूँ, ऐसा जी के दूसरा भी आराम में आता है, तो फिर हम अपने में स्थिर हो जाते हैं।
जी।
फिर हमारे पास जो काम रहता है कि भाई दूसरे व्यक्ति का भी हम ध्यान दिला सकें कि जो आप कह रहे हो आप भी जाँच के जरा एक बार देख लो कि आपको सहज रूप से स्वीकार हो रहा है कि नहीं, आप किसी मान्यता से तो नहीं उसको कह रहे हैं, थोड़ा सहज स्वीकृति से देख लें। तो अगर वो भी देख पाता है तो वो अपनी बात को वो भी ठीक कर पाता है।
और सर ये नहीं हो पाता, जैसे मान्यता तो सही है और सहज स्वीकृति सही नहीं है, तो फिर कैसे देखेगा वो सामने वाला?
इसको ठीक से देखेंगे ना तो मान्यता सही या गलत हो सकती है, है ना, लेकिन सहज स्वीकृति तो आपके भीतर निश्चित सही बनी रहती है, उसमें बदलाव नहीं होता।
जी सर, लेकिन अभी सर हम कंफर्म नहीं है अपने क्वेश्चन से, अभी आप जो आज का दिन जो सिखाएँगे शायद उससे हो जाए कंप्लीट।
नहीं नहीं, तो अगर आप थोड़ा अपना बात को उदाहरण के साथ रखें ना तो मैं उसको और स्पष्ट कर पाऊँगा। जैसे कब आपको लगता है कि ये मान्यता सही है और ये सहज स्वीकृति गलत है, तो मैं उसको और ठीक से उत्तरित कर पाऊँगा।
जी सर, जैसे हमारा एग्जाम्पल है सर, जैसे हमने सीखा कि सत्यमेव जयते,
जी।
सर इसको हमने सीख लिया, लेकिन सीखने के बाद हम उस पर अगर चलें तो तो वो सही कहलाया, और अगर ना चलें तो क्या कहलाएगा सर?
हम्म हम्म वही तो इसमें दो बातें हैं, एक तो आपकी जाँच और एक जो प्रस्ताव आया उसकी जाँच। ये दोनों जाँच एक ही है कि अलग-अलग है?
ये सर जो हमारी जाँच है तो हमने कल्पनाशीलता से देखा कि हाँ ये सही है।
तो दो बात मैंने कही, एक बात कही कि भाई सत्यमेव जयते जो आपने एक उदाहरण दिया, ये एक प्रस्ताव है, है ना, प्रस्ताव सही है कि नहीं एक जाँच ही।
जी।
दूसरा, आपने उस प्रस्ताव को सुन लिया, आप वैसा जी पा रहे हैं कि नहीं, ये आपकी जाँच है। तो दो जांचें इसमें शामिल है, प्रस्ताव की जाँच और आपकी जाँच।
जी।
ये बात स्पष्ट हो रही है?
जी।
बहुत बार ऐसा होता है कि प्रस्ताव तो सही होता है, हम जी नहीं पाते हैं, तो इसमें प्रस्ताव गलत हुआ या हम अधूरे पड़ गए?
जी। इसमें सर हम अधूरे पड़ गए।
अधूरे पड़ गए, है ना। लेकिन ये भी हो सकता है कि कोई प्रस्ताव ऐसा हो जो गलत हो और हम उसको जी रहे हो तो जीने में भी गलती हो रही हो।
जी। अब सर प्रस्ताव तो गलत नहीं है, ये अपन जान भी रहे हैं।
बता रहा था, मैं उदाहरण बता रहा था। तो जैसे ये बात कहा गया कि भाई सत्यमेव जयते, ये बात तो ठीक है, लेकिन सत्य क्या है ये हमको स्पष्ट हो गया कि नहीं,
जी। जी।
है ना। सत्यमेव जयते ये बात बिल्कुल ठीक लग रही है, लेकिन सत्य क्या है ये हमको स्पष्ट है कि नहीं। संवेदना सत्य है, मान्यता सत्य है, या सहज स्वीकृति सत्य है, क्या सत्य है?
ये सर सहज स्वीकृति सत्य है कि मतलब सत्यमेव जयते मतलब ये सही बात है।
सहज स्वीकृति को जब मैं देख पाता हूँ, पहचान पाता हूँ, वैसा विचार करता हूँ तो मैं भी सुखी होता हूँ, वैसा व्यवहार कार्य करता हूँ तो दूसरे भी सुखी समृद्ध होते हैं, इसलिए ये सही है।
तो
और सत्य में वो जयते का क्या मतलब हुआ? जयते मतलब वैसा जी करके मैं भी सुखी हो रहा हूँ, दूसरे भी सुखी हो रहे हैं।
तो हर स्थिति में उसमें सुखी मिल रहा है हमको भी और दूसरे को भी।
जी सर।
इसलिए उसको क्या कह रहे हैं? सत्यमेव जयते।
जी।
मान्यता के साथ ये ज़रूरी नहीं है है ना? अब आपने सत्यमेव जयते तो सुन लिया, लेकिन सहज स्वीकृति चूँकि आप हर बार देख नहीं पा रही हैं, दस बार में दो बार देख पा रही हैं, आठ बार नहीं तो दो बार तो आप जी पाएँगी, आठ बार नहीं जी पाएँगी,
जी।
है ना? तो उससे प्रस्ताव तो सही साबित हो गया, लेकिन जीने में हम अधूरे पड़ गए। ये बात स्पष्ट हो रही दीदी?
हाँ सर, और ये संवेदनाएँ बार-बार परेशान भी कर देती हैं इस कारण से।
जी। तो अगर संवेदनाओं को हम सुख का स्रोत माने रहते हैं कि संवेदनाओं से आने वाली सूचनाएँ हमको सुखी करेंगी तो हम बार बार उन संवेदनाओं के पीछे भागते हैं और दुखी होते रहते हैं।
जी।
पूरी हो जाए तो भी, ना हो तो भी। तो जैसे रसगुल्ला खा के सुखी होंगे ये मान लिया तो रसगुल्ला खाया पहले में थोड़ा मज़ा भी आया, आठ दस खा गए तो शरीर भी खराब किया, उसका दुख, और दस खा लिए ग्यारहवां खाना पड़ जाए तो वही रसगुल्ला दुख भी देने लगता है है ना?
जी।
लेकिन धीरे धीरे ये बात स्पष्ट हो जाए कि संवेदना जो है वो हमको निरंतर सुखी नहीं कर सकती।
और सर मान लो जैसे कोई हाँ। हुँ, हुँ।
निरंतर सुख तो सही समझ और सही भाव से हो सकते हैं। तो फिर धीरे धीरे जो हमारी संवेदना पे हमारी निर्भरता है, संवेदना पे परतंत्रता है, गुलामी है, वो धीरे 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 स्वतः ही व्यवस्थित होती चली जाती है। हमको कुछ त्याग नहीं करना पड़ता, क्योंकि ये क्षणिक सुख से ज़्यादा हमको निरंतर सुख मिलने लग जाता है, तो स्वतः ही हमारी इस पे निर्भरता कम होती चली जाती है। जी नीता जी।
जी सर, और सर ये अ, कल 2 चीज़ें बताई थी आपने चेतन और जड़, तो इसके बारे में ये हम जानते तो सभी लोग हैं कि सभी के अंदर चेतन स्वरूप
दीदी, नीता दीदी, अब मैं ना थोड़ा और लोगों के भी प्रश्न ले लूँ, आपके शेष प्रश्नों को फिर हाँ ग्रुप डिस्कशन में ले लेंगे ना। बहुत सारी साथी लोगों के हाँ हैंड रेज है और समय अपने पास आठ दस मिनट है।
ठीक है।
जी।
Okay sir, thank you.
जी
तो वैदेही त्रिपाठी जी प्रतीक्षा जी नीता जी नीता जी से तो बात हो गई है। दीपा रस्तोगी जी
नमस्ते भैया।
जी नमस्ते।
नमस्ते नमस्ते दीपा दीदी, नमस्ते, बताइए।
नमस्कार, मैं बहुत देर से प्रतीक्षा कर रही थी आपसे बात करने के लिए। अ, जी, मेरा प्रश्न ये है भैया कि हमारी जो कल्पनाशीलताएँ होती हैं तो वो हम अपने पूर्वाग्रह से क्यों जोड़ लेते हैं उसको?
जी जी।
क्योंकि इस ऐसे में हमें अज्ञात भय भी सताता है और अगर हमारे पास कोई नकारात्मक पूर्वाग्रह है तो बस उसकी श्रृंखला बना लेते हैं हम कल्पनाशीलता से। मतलब हम कल्पनाशीलता को बिल्कुल मौका नहीं देते कि वो कोई सकारात्मक भाव लेकर आए और इससे मानसिक विकृति बढ़ती है, डर बढ़ता है, बेचैनी, घबराहट और बहुत सारी चीजें आती हैं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। जी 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 जी। तनाव बढ़ता चला जाता है, डिप्रेशन बढ़ता चला जाता है, है ना?
हाँ जी। हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल।
बिल्कुल ठीक कह रहे बिल्कुल, चेहरे पे भी, परफॉर्मेंस पे भी, बॉडी में कई सारी रोगों का कारण भी बनता है।
और वो चेहरे पे भी आता है और परफॉर्मेंस में भी आता है। हाँ जी, बिल्कुल बनता है। और जिन लोगों का अपने ऊपर कंट्रोल नहीं होता है।
लेकिन डॉक्टर्स बोलने लगे हैं कि जी, आज के दिन तो डॉक्टर्स बोलने लगे हैं
तो वो लोग बहुत ज्यादा हाइपर भी हो जाते हैं।
कि 80 परसेंट से अधिक रोगों का कारण यही हो गया है, साइकोसोमेटिक डिजीज, है ना?
हाँ जी। हाँ जी।
ये बात तो आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं, लेकिन अब प्रश्न आपका है कि इसका उपाय क्या है?
हाँ जी।
तो उपाय देखेंगे ना तो पहला स्टेप तो ये कि हम कल्पनाशीलता को देख पाए कि चल क्या रहा है।
हाँ जी।
दूसरा स्टेप ये कि हम उससे सुखी हो रहे हैं कि दुखी हो रहे हैं, आराम में है कि परेशान है, हमको होश आ पाए, है ना?
हाँ जी।
फिर तीसरा स्टेप ये कि वो हमको सहज स्वीकार है कि नहीं,
हाँ जी।
ये इसका होश हो पाए। फिर चौथा स्टेप कि अगर ये सहज स्वीकार नहीं है तो उसकी जगह क्या सहज स्वीकार है हम देख पाए।
जी जी।
पांचवा स्टेप जो सहज स्वीकार है उसको अपनी कल्पनाशीलता में चला पाए।
हाँ जी।
इतनी गहराई से करते जाते हैं उतनी हमारी कल्पनाशीलता सहज स्वीकृति के आधार पर हारमोनी में आती चली जाती है, व्यवस्थित होती चली जाती है, और हमारे अंदर से इस तरह का जो आप संकेत कर रही हैं वो सब कम होते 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 धीरे धीरे खत्म हो जाता है। तो ये पाँच स्टेप के अभ्यास को शुरू करें, थोड़ा समय लगता है एक एक स्टेप पे, है ना, लेकिन धीरे धीरे गति होती है दीदी।
अ, भैया मैं ये चाह रही थी कि आप थोड़ा सा कुछ ऐसा बताते सभी लोगों को मेरे से, मे- मुझे मिला के, जैसे कि जैसे कि कोई भी अ, अनहोनी या होनहार होती है तो हम पूर्वाग्रह से उसको जोड़ के अपनी बना लेते हैं। तो यदि ऐसा हो भी रहा है तो हम खुद को बहुत बिल्डअप करके रखें उस समय, अपने इमोशंस पे हमारा कंट्रोल हो, हम किसी के सामने टूटे नहीं और दूसरे को भी मजबूती दें।
जब आप जी बिल्कुल बिल्कुल। तो वो जो अपनी मजबूती है वो तो इन पाँच स्टेप से आएगी। जहाँ तक पूर्वाग्रह वाला बात है, पूर्वाग्रह भी कहाँ स्थापित कर लेते हैं?
हाँ जी।
मान्यता में।
हाँ जी।
तो हम जब अपनी कल्पनाशीलता को देखना शुरू करेंगे तो धीरे धीरे अपनी मान्यताओं को भी देख पाएँगे कि क्या क्या मान्यताएँ हमने अपने भीतर बिठा रखी है।
हाँ जी।
फिर हम ये जाँच भी शुरू करेंगे कि ये मान्यताएँ हमको सहज स्वीकार हैं कि नहीं।
जी।
ऐसे जैसे ये दिखेगा कि ये मान्यताएँ हैं हमको सहज स्वीकार नहीं है और ऐसा करके हम खुद दुखी हो रहे हैं, तो धीरे धीरे ये मान्यताएँ ढीली पड़ने लगती हैं, खत्म होने लगती हैं, कम होने लगती हैं, और वो पूर्वाग्रह पे जो हमने इतना अपने को जोड़ लिया है वो जुड़ाव भी धीरे धीरे ढीला पड़ने लगता है और खत्म होता है।
जी जी।
जी, तो उपाय तो यह है दीदी कि हम ठीक से कल्पनाशीलता को देखते देखते पीछे की मान्यताओं को देख पाए और सहज स्वीकार है कि नहीं उसकी जाँच उस पर जारी रखें। तो दो बार, चार बार, दस बार, बीस बार, कितना गहरा जुड़ाव है उस पूर्वाग्रह से, उस पर उतना निर्भरता होगा, उतने बार करके वो धीरे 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 साफ हो जाता है।
हाँ जी भैया, ठीक है, मैं प्रयास करती हूँ।
जी ठीक है।
बहुत बहुत धन्यवाद।
नमस्ते सर जी।
प्रतीक्षा जी नमस्ते।
हाँ नमस्ते सर। अ, मु, मुझे भी ऐसा ही हो रहा है दीदी ने बोला ना वैसा ही मुझे हो रहा है।
जी जी।
जो पूर्व में मेरी यानी मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ था वही स्थिति से उम, अब मे, मेरे अंदर भी डिप्रेशन वाला भाव थोड़ा सा बन रहा था पर मैंने <laughs> कंट्रोल कर लिया है अभी।
जी।
शरीर काम कर रहा है परंतु विचार चालू है।
बिल्कुल बिल्कुल। तो अब बस जी जी।
विचार चालू है और काल्पनिक काल्पनिक इमेज भी चालू है उसमें कि ऐसा होगा <laughs> आगे के हिसाब से ऐसा ऐसा चालू है।
हाँ उसमें दीदी बस सजगता यही रखनी है कि दो स्टेप तो अब आपने चल दिया।
तो उसके लिए क्या करना हाँ। हाँ।
पहला स्टेप ये चल दिया कि कल्पनाशीलता देखना शुरू कर दिए। दूसरा स्टेप ये भी चल दिया कि आप उससे आराम में है कि परेशान है, आपको पता चल रहा है।
हाँ हाँ। पर, परेशान है परेशान।
दूसरा स्टेप ये देखना शुरू कर दें कि जो चल रहा है वो सहज स्वीकार है कि नहीं, और अगर सहज स्वीकार नहीं है तो, तो उसकी जगह क्या सहज स्वीकार है, ये प्रश्न अपने से पूछना शुरू करें और उस सहज स्वीकार भाव को अपने भीतर चलाना शुरू करें, तो धीरे धीरे इस कल्पनाशीलता को देखेंगे कि व्यवस्थित होता चला जाएगा।
नहीं है सहज स्वीकार भी नहीं है मुझे। अच्छा। हाँ हाँ। हाँ खूब दिन से चालू है इसलिए मैंने बोला अभी पूछती जो।
तो ये दो स्टेप और अपने भीतर बढ़ाएँ तो धीरे धीरे कल्पनाशीलता और व्यवस्थित और व्यवस्थित अच्छी होती चली जाएगी और हर पल जो जिसे कह रहे हैं ना सुखी होने वाला काम, वो हो पाएगा।
हाँ। हाँ हाँ।
जी।
अच्छा अच्छा धन्यवाद। <laughs> धन्यवाद सर जी।
पांचों स्टेप धीरे धीरे अपने भीतर बढ़ाते चले जाएँ।
हाँ ठीक है ठीक धन्यवाद।
बढ़िया। जी जी वैदेही दीदी नमस्ते, बताएँ।
Good morning sir.
Shabnam मसूरी जी हैं
morning बताएँ।
जी मैं शबनम खान।
शबनम जी नमस्ते।
जी नमस्ते।
नमस्ते दीदी, बताइए।
काफी टाइम से बहुत चर्चाएँ सबकी सुन रही हूँ और सवाल एक ही है, लेकिन मेरा सवाल सर ये है कि हम सारी चीजों को देखते हैं, सेल्फ पे भी काम करते हैं और जो हमारे सेंसेशन है उस पर भी करते हैं, लेकिन बात क्या होती है, जैसे मैं एग्जांपल दूँ कि यदि मुझे किसी की कोई बात अच्छी नहीं लग रही है, मैं उसको बार-बार वो चीज समझा रही हूँ और मैं समझा चुकी हूँ, लेकिन वो शख्स उस बात को ना तो मानता है ना समझना चाहता है। फिर मैं क्या करती हूँ, मैंने फिर वहां से अपने आप को हटा लिया, यानी मौन धारण कर लिया, उससे बात करना ही बंद कर दिया। बात करना बंद कर दी वो भी ठीक मान लिया, लेकिन उससे दिक्कत क्या हो रही है, उससे दिक्कत मुझे मेरी बॉडी पे हो रही है कि वो फिर इतने सारे सवाल खड़े हो जाते हैं कि इस शख्स ने क्यों नहीं सुना, क्यों नहीं माना, क्यों नहीं जानना चाहता, समझा रहे हैं, बता रहे हैं कि वो गलत है। कई लोग ऐसे होते हैं कि मुखौटा ओढ़ के रहते हैं, वो आपके सामने तो बिल्कुल आपकी भांति बात करते हैं, लेकिन जैसे ही उन्हें कहीं मौका मिलता है तो वो वहां चालू हो जाते हैं कि ये बंदा ऐसा है, या उसकी पर्सनल चीज आप शेयर कर देते हो। तो वहां पे क्या है कि सर ये द्वंद आ जाता है कि इसको मित्रता में रखना चाहिए, नहीं रखना चाहिए।
जी।
फिर क्या है कि मेरा एक और है सर वीक पॉइंट कहूँगी मैं, कि मैं जिससे जुड़ती हूँ तो मैं उससे हमेशा जुड़ना चाहती हूँ। मैं ये नहीं चाहती कि ये बंदा गलत कारण की वजह से हट जाए। यदि वो गलत है, मैं सही हूँ, फिर भी वो हट जाए। तो मैं संबंधों को लेकर चलना चाहती हूँ, लेकिन फिर उन संबंधों में मैं मौन धारण कर लिया है।
हम्म।
और उस मौन धारण करने का कारण मैं भी समझ रही हूँ कि वो गलत है।
जी।
मैं उसको बार बार समझा चुकी हूँ, कह चुकी हूँ कि यहाँ तुम्हारा कार्य गलत है, तुम्हारा बोलना गलत है, तुमने समझा लेकिन सर उस चीज का अभी भी मेरी अपेक्षाएँ हैं कि वो सुधर जाए या वो सही कर ले, लेकिन वो मेरी बॉडी पे आ रहा है।
हाँ हाँ।
मेरे अंदर द्वंद चल रहे हैं, बहुत ज्यादा द्वंद हो जाता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
और उस द्वंद की जैसे कल कल्पनाशीलता की बात चली थी, तो मैंने खुद को ही वही मैं करती भी हूँ कि मैं एक किनारे बैठ के फिर सोचती हूँ कितना लंबा चला है।
जी। हम्म हम्म।
ये सर आकलन जो आपने बताया वो वो भी मैंने किया, सहजता से स्वीकार, लेकिन वो एक जो सहजता आती है ना कि हमने उससे बात बंद करना बंद कर दिया कि चलो तुम्हें जैसा करना तुम करो, पर लेकिन सुकून चाहिए मुझे।
हम्म हम्म।
मैं सुकून चाहती हूँ कि किचपिच मिचपिच मत मचाओ, यदि तुम्हें बुराई करनी है तो तुम बुरा रखो।
हम्म हम्म। हम्म।
मैंने उससे बात बंद करना बंद कर दिया। मैं सिर्फ उतनी बात करती हूँ कि हाँ आज तुम्हारा काम है तो बताओ क्या करना है।
हम्म हम्म।
तो ऐसे शख्स के साथ क्या करूँ, उसको एकदम छोड़ दूँ क्या कि स्वीकार कर लूँ, लेकिन सहजता से स्वीकार नहीं हो रहा।
आज अभी ना, अभी जस्ट इस सत्र के बाद अगले सत्र में मैं संबंध पे बात शुरू करूँगा,
जी सर।
तो उस पे बहुत डिटेल पे इस पे बात होगी जो आप बात कह रही हैं। अभी सिर्फ एक लाइन में आपसे कहना चाहूँगा कि हम किसी को कुछ समझाना चाहते हैं, जब वो नहीं समझता तो दो संभावनाएँ हो सकती हैं।
जी।
एक तो वो समझ नहीं पा रहा, दूसरा हम समझा नहीं पा रहे होगा।
जी। हाँ सर, इस पे भी मैंने सोचा, क्योंकि ये मैंने लास्ट टाइम अल्प विराम वाला सेशन लिया हुआ है, तो उसमें मैंने कुछ चीजें सीखी थी, तो फिर मैंने उसको अप्लाई किया कि शायद मैं नहीं समझा पा रही हूँ। फिर मैंने उसका भी जब देखा तो देखा कि मैं तो समझा पा रही हूँ, लेकिन समझ के भी नहीं समझना चाहता, वो उसी चीज को दोहरा रहा है। तो उन चीजों को मैं कैसे अवॉइड करूँ कि मुझे भी दिक्कत ना हो और उसको भी दिक्कत ना हो मेरी वजह से।
अच्छा, यदि जी जी चाहता कि आपसे समझ चाहता, क्या निष्कर्ष होगा?
सर ये तो
<laughs> ये कठिन हो गया। आप इस पर सोचिएगा।
सर क्या है ना कि मैं
अभी हम लोग थोड़ी देर बाद जब इस संबंध पे और बात करेंगे ना, तो धीरे धीरे इस पर और गहराई से बात हो पाएगी, है ना?
हाँ। जी।